बुलंद है हौसले तो मुट्ठी में मुकाम है, मुश्किलें और मुसीबतें तो ज़िंदगी में आम है। बुलंद है हौसले तो मुट्ठी में मुकाम है, मुश्किलें और मुसीबतें तो ज़िंदगी में आम है। हो अगर ज़िंदा तो ताकत रखो बाजुओं में, लहरों के खिलाफ तैरने का, क्योंकि लहरों के साथ में बह जाना तो लाशों का काम है मेरे भाई। नमस्कार साथियों, मैं Rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार pvrstudy में। आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे त्रिकोणमिति, trigonometry, इंग्लिश में बोलते हैं इसे। तो ये class UP board, Bihar board, CBSE board, Jharkhand MP, Delhi board, कोई भी प्रकार का बोर्ड है सबके लिए, क्योंकि एनसीईआरटी जो होता है ये सबका दादा होता है, इसी पर आधारित सभी का पाठ्यक्रम होता है, है ना। मुख्य रूप से ये शामिल होता है, बाकी एक्स्ट्रा वो लोग अपना दें अलग बात है, लेकिन होता सब में ये जरूर है, ठीक है। तो त्रिकोणमिति बहुत बेसिक तो पढ़ाना नहीं, क्योंकि आप कक्षा 10 में पहुँचे हो, तो जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है हम उसी में चलेंगे। क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा, समझाने की पूरी गारंटी होगी। इस क्लास में आपका एक्सरसाइज 8.1 के सारे क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। चलिए साथियों, त्रिकोणमिति में जो हमें इसमें आज यूज होगा लगेगा, वो सबसे पहले आपको ये चीजें देखना है, त्रिकोणमितीय अनुपात। तो त्रिकोणमितीय अनुपात में क्या देखोगे बाबू, जरा समझना। मुख्य रूप से त्रिकोणमितीय अनुपात तीन होते हैं। कौन कौन से हैं? साइन, कॉस, टैन, ठीक है। ये क्या है, आपस में भाई भाई हैं। साइन, कॉस, टैन तीन होते हैं। उसके बाद इनके तीन अपोजिट होते हैं, ठीक है। साइन का अपोजिट क्या होता है? कॉसेक होता है। अभी मैंने कहीं थीटा उटा नहीं लगाया है। थीटा क्या है? कोण को दिखाता है, प्रदर्शित करता है। थीटा जरूरी नहीं आप कुछ भी लगा सकते हो उसकी जगह पे, sine A, sine B, sine C कुछ भी लगा सकते हो। इस पे जरूरी नहीं कि सिर्फ थीटा ही लगाओ, ठीक है। और कॉस का क्या होता है? कॉस का सेक होता है, ठीक है। क्या होता है? सेक होता है। इसको मिटा देते हैं। और अगला क्या है पता है? टेन। टेन का कॉट होता है। ये आपको याद रखने हैं। अगर कोई पूछे कि कितने त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं, ये ये है, ठीक है, या सी सी, तो आप बताओगे कि मुख्य रूप से तीन त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं। मुख्य रूप से कौन कौन? साइन, कॉस, टेन, हम यही पढ़ते हैं, ठीक है। इनके तीन अपोजिट होते हैं, साइन का कॉस सेक, कॉस का सेक और टेन का कॉट। इतना ठीक है। हाँ, इनकी जगह पर आप ऐसे थीटा भी लिख सकते हो कोण की जगह पे, ये भी कोई बुराई नहीं है। प्राय डिफॉल्ट रूप में थीटा ही माना जाता है कोण को, जहां कुछ नहीं होता है, ठीक है। थीटा क्या बोलते हैं इसे? ऐसे थीटा।
ये कोण को प्रदर्शित करता है, कितने अंश का कोण है, ठीक है। चाहे तो आप थीटा की जगह पे ऐसे भी लिख सकते हो, जरूरत के अकॉर्डिंग बदलता रहेगा, साइन तीस अंश, कॉस पैंतालीस अंश, टेन नब्बे अंश, वो सब चीजें आगे देखेंगे। पहले आप इतना जान लो, इनका स्क्रीनशॉट ले लो, ये हो गया, हो गया ना भाई। तो इसी तरह के बाबू इनके सबके अपोजिट के कुछ फार्मूले भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर जितना यूज होगा हम आपको क्वेश्चन के साथ साथ बताते जाएँगे तो अच्छा रहेगा। अगर एक्स्ट्रा में सूत्र लिखवाएँगे तो आप लोगों को मजा नहीं आएगी, है ना। अगर आप लोग चाहते हो कि हम आपको एक्स्ट्रा में पहले सूत्र सारे दे दें तो आप कमेंट करके बताइए क्लास में, हम आपको फार्मूला के लिए एक अलग वीडियो बना देंगे जिसमें सिर्फ फार्मूला होगा, ठीक है। चलिए तो अब हम चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखो भाई आप लोग स्क्रीन पे देखना बाबू, हाँ स्क्रीन पर भाई पहला प्रश्न दिखाओ यार, फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे देखिए, आ, क्या कहता है, दिख तो रहा ना क्लियर? अगर आपके पास एनसीईआरटी वाली किताब है तो आप किताब ले लो, उसमें देखो, आ, किताब नहीं तो स्क्रीन पे देखो, नीचे देखिए, नीचे साइड रहेगा, सही रहेगा ना। कहता है कि डी ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, लेकिन ये मुझे लगता है क्वेश्चन इन्होंने गलत टाइप करा है, त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है, आपकी किताब में होगा, ये क्वेश्चन थोड़ा गलत मिसप्रिंट है। त्रिभुज ए बी सी में क्वेश्चन पढ़िए, स्क्रीन पर दिख रहा है ना, आपको कहाँ से पढ़ना है, यहाँ लिखा है ना E X R E X eight point one class ten गणित क्यू वन, उसके बाद से आपको पढ़ना है। जहाँ पर डी लिखा है वो क्या है, वो गलत है, वो डी नहीं, उस पर त्रिभुज रहेगा, मतलब त्रिभुज का निशान रहेगा, ऐसे ऐसे रहेगा, ठीक है, ये ऐसे होना चाहिए। त्रिभुज एबीसी में जिसका कोण बी समकोण है, ए बी चौबीस सेंटीमीटर है, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर है, मतलब बी सी सात सेंटीमीटर है। तो कह रहा है फिर निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए, मतलब साइन ए कॉस ए, इसका मान ज्ञात कीजिए। बहुत आसान है भाई, फर्स्ट क्वेश्चन का सोल्यूशन स्टार्ट होता है यहाँ से। आ, देखते चलो, देखते चलो, देखते चलो। फर्स्ट क्वेश्चन का सोल्यूशन स्टार्ट होता है यहाँ से। हम क्या करेंगे, सबसे पहले मेरे भाई एक समकोण त्रिभुज बना लेंगे, ठीक है। एनसीईआरटी बुक आपके पास है तो पेज नंबर 200 पर है, यहाँ दिख रहा है ना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक समकोण त्रिभुज बना लेंगे, ये हमने बना लिया। इसमें और क्या कह रहा था, इसको एक साइड में बनाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा, बीच में बना लेंगे तो हमारे लिए मुसीबत करेगा। हाँ? कह रहा कि कोण बी समकोण है, कोण बी समकोण है का मतलब ये है कि भैया हो जो 90 अंश बनेगा ना वो बी पर बनेगा। ये क्या है, बी समकोण है।
हमने इस पे रख दिया, बाकी और सबको कहीं भी रखो, ए और सी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो हम ए को यहाँ और सी को इनके बगल रख देते हैं। ये क्वेश्चन में कहा था, फिर से देख लो, त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण भी समकोण है, मैंने इतना कर लिया। कह रहा है कि ए बी चौबीस सेंटीमीटर है, ए बी रेखा ये है, ये कितना है, चौबीस सेंटीमीटर है, बी सी सात सेंटीमीटर है। बोलो दिया ना तुम्हारे सामने, दिया है ना। फिर कह रहा निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। देखो यार हमें निकालना क्या है, हमें निकालना क्या है, हमें निकालना तो एक्चुअली क्या है, ज्ञात करना है क्या, देखो ज्ञात करना है, हाँ? चाहे आप एक चीज और भी लिख दो उसके ऊपर, दिया है, दिया हमें क्या क्या, त्रिभुज ए बी सी ये दिया है, हाँ? इसमें ए बी सात सेंटीमीटर दिया है, बी सी चौबीस सेंटीमीटर दिया है, ये हमें दिया गया है, ठीक है। ज्ञात करना है साइन ए, भाई साइन ए अभी मैंने बताया साइन थीटा के बारे में ना, जैसे वैसे ये भी है। एक्चुअली अभी मैं आपको एक चीज और नहीं बताया जो बताना चाहिए, सुन लो, बता रहा हूँ, इधर आओ, चलो। आ, ये आपको याद रखना है, क्या? ये अलग है, सूत्र का पार्ट है, याद रखना, इसे कहीं भी लिख लो, ये क्वेश्चन का हल नहीं है, ठीक है, ये फार्मूला का पार्ट है। साइन थीटा, थीटा को डिफॉल्ट रूप में अक्सर हर जगह लिखते हैं, इसलिए मैं थीटा लिख रहा हूं, ठीक है। तो साइन थीटा बराबर होता है मेरे भाई लंब बटे कर्ण, क्या होता है, लंब बटे कर्ण, ये सूत्र है। अब कैसे होता है मैं अभी बता रहा हूं, सुन लीजिए, ठीक है। ये आपको याद रखना है, एल ए एल और के के ए, लाल बटा कक्का याद रखना है, ठीक है, क्योंकि तीनों मुख्य रूप से त्रिकोणमितीय अनुपात हैं और ये तीन ही लेटर है। तो ये एक हो गया साइन के लिए यल अपान के, यल अपान के का मतलब ये हुआ बाबू कि यल मतलब लंब, के मतलब कर्ण, ठीक है। कॉस के लिए दूसरा हो जाएगा ए अपान के, ठीक है, कॉस के लिए हो जाएगा ए अपान के का मतलब जानते हो, ए अपान के कॉस के लिए, ए मतलब आधार, क्या आधार, ऐसे लिख लीजिए, के का मतलब कर्ण, ठीक है। और टेन के लिए यल अपान ए, यल का मतलब लंब, ए का मतलब आधार, ठीक है, क्या यल अपान ए यानी लंब, हाँ बटा क्या आधार, समझ रहे हो ना। तो ये आपको याद रखने हैं, ये फार्मूले बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इन्हें कैसे याद रखोगे, कोई बड़ी बात है नहीं। लाल बटा कक्का, भाई काका सबके हैं, अरे काका मतलब चाचा, जिसे अंकल बोलते हो तुम लोग, अब आंटी का काम नहीं इसमें, नहीं तो घंटी बज जाएगी तुम लोग की अगर आंटी का नाम लिया तो, सिर्फ अंकल बस। चलो लाल बटा कक्का।
ये समझ में आ गया? ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इनके जो चचेरे भाई हैं अपोजिट वाले, जैसे कॉसेक ना, साइन का भी बताया था ना, कॉसेक इसका उल्टा होता है, कॉस का सेक होता है, टेन का कॉट होता है ना, उनका फार्मूला भी ऐसे ही उल्टा होता है। जैसे अगर मैं एक आध दिखा देता हूँ, बाकी अभी काम लगेगा तो दिखाता जाऊँगा जहां जहां जरूरत होगी। जैसे कॉसेक थीटा क्या होता ना बाबू, जैसे साइन थीटा का सूत्र लंब बटे कर्ण होता है इस फार्मूले से ना, उसी तरह से कॉसेक का इसका जैसा अपोजिट उल्टा, यानी कर्ण ऊपर हो जाएगा लंब नीचे हो जाएगा, ठीक है। तो कर्ण बटा क्या होगा, लंब, यानी इनके लिए खोपड़ी नीचे हो जाती है और पैर ऊपर हो जाता है, समझ गए। इसी तरह से सेक का भी हो जाएगा, सेक का कर्ण बटे आधार हो जाएगा। हाँ, कॉट का क्या हो जाएगा, कॉट का हो जाएगा आधार बटे लंब, समझ गए। तो ये सूत्र आपको मालूम है, तो हम इसी सूत्र के माध्यम से इसका मान यहाँ पर पहले लिखेंगे। साइन का सूत्र क्या होता भैया, लंब बटे कर्ण। क्या होता है, लंब बटे कर्ण। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं जानते हो कि नहीं? इंग्लिश में इसको हाइपोटेंशन ऐसे कुछ बोलते हैं ना। हम्म, हाइपोटेंशन किसको बोलते हैं? कर्ण को ना। लंब को क्या बोलते हैं? परपेंडिकुलर क्या बोलते हैं भाई? हाँ जानते हो ना। तो इंग्लिश वाले जो बच्चे हैं वो भी समझ जाएंगे, मैं वो भी लिख दूंगा, थोड़ा सा रुकना। चलिए देखिए, एक्चुअली ने इंग्लिश में क्या बोलते हैं वो मैंने यहाँ पे लिख दिया, आप यहाँ पर समझो समझो समझो। देखो लंब को क्या बोलते हैं भाई, परपेंडिकुलर या वर्टिकल भी कहा जाता है। कर्ण को हाइपोटेनियस बोलते हैं, ठीक है। ये सीबीएसई वालों के लिए आसान हो जाएगा। यानी साइन थीटा या साइन ए इक्वल क्या होगा, परपेंडिकुलर अपार हाइपोटेनियस। आप कह सकते हो शॉर्टकट में पी अपान एच, ओके, ठीक है। तो यहाँ पर हम इंग्लिश मीडियम वालों के लिए ऐसा भी लिख सकते हैं पी अपान एच, पी मतलब परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस, ठीक है। यहाँ पर आधार का मतलब इंग्लिश मीडियम वालों के लिए बी, बी मतलब बेस और कर्ण का मतलब हाइपोटेनियस, ओके। लंब, लंब का मतलब परपेंडिकुलर और आधार का मतलब बेस। ये इनके फार्मूले हो गए आप सभी के लिए, ठीक है। डन। तो देखो मेरे भाई, हमें साइन ए का मान फाइंड करना था, यानी लंब बटे कर्ण, परपेंडिकुलर अपार हाइपोटेनियस, और जो हमें फिगर दिया है इसमें हमें हाइपोटेनियस दिया ही नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम ये करेंगे, पहले इसकी त्रिभुज की तीसरी साइड को फाइंड करेंगे, ठीक है। त्रिभुज की तीसरी साइड को फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम का यूज करेंगे। अब देखते जाओ आगे आगे क्या क्या होता जाता है, ठीक है। पाइथागोरस की थ्योरम का क्या करेंगे, यूज करेंगे। तो इसको हम मिटाएंगे सबसे पहले, ठीक है। मिटाऊं, चलिए लिखिए। देखिए आपकी कॉपी में जगह होगी तो आप सबसे पहले क्या करोगे लिखने में, ये तो फार्मूला का पार्ट था, इसको तो आपको क्वेश्चन में दिखाना नहीं है। हाँ, एग्जाम में इतना बड़ा ये सब पूरा करके नहीं दिखाना परीक्षा में। आपके कॉपी में जगह होगी तो आप चाहो तो बगल बगल में।
इसको ऐसे लिख सकते हो जैसे मैं लिख रहा हूँ, अगर नहीं बगल बगल में लिखने की जगह अगल बगल तो नीचे ऊपर लिखना है तो पहले ये लिखना पूरा, उसके बाद तब इसको करना, ठीक है। हम्म जिनकी कॉपी में कम जगह है वो पहले चित्र बनाएँगे, चित्र बना के इस भुजा का नाम जो मान मैं निकाल रहा हूँ उसको लिखेंगे, उसके नीचे ये सब करेंगे, ठीक है। हमारे में जगह तो मैं बगल बगल कर ले रहा हूँ। चलो तो हम क्या करेंगे, ए सी का स्क्वायर करेंगे इक्वल ए बी का स्क्वायर और प्लस बी सी का स्क्वायर। कुछ बच्चे कहेंगे ये कैसे हो गया, बता रहा हूँ, देखो थोड़ा छुप रहा है उसको भी बता रहा हूँ। आप ऊपर लिख लोगे पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। क्या लिखोगे यहाँ पर, पाइथागोरस प्रमेय से। ये क्या है, पाइथागोरस प्रमेय का सूत्र है, सुन लीजिए। पाइथागोरस प्रमेय होता है, क्या होता है पता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर धन लंब का स्क्वायर। ये क्या होता है बाबू, ये होता है पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। इधर साइड में थोड़ा सा कट रहा है हल्का सा, तो मैं वो आपको यहाँ पर शो कर देता हूँ, ठीक है, डन। चलिए समझ गए ना आप लोग। तो पाइथागोरस प्रमेय में सारा मान रख के निकाल लेते हैं। हमें एसी का मान फाइंड करना है, तो ठीक है भाई, ए बी का मान कितना दिया बाबू, 24 दिया है, तो 24 का होल स्क्वायर, और बी सी का मान सेवन दिया, सेवन का स्क्वायर, 24 का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर और ये उनचास। आप सबको पता है ना, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं, नो डाउट। इनको ऐड करेंगे 625 आ जाएगा। कितना आएगा, 625। यानी जो एसी का स्क्वायर है वो कितना आया, 625 आया। एसी बराबर निकालोगे, आपको पता है इसका वर्गमूल हो जाएगा, इतना तो सबको पता है। तो भैया एसी बराबर आएगा बाबू 25, कितना आएगा 25 सेंटीमीटर, ठीक है, कितना आएगा 25 सेंटीमीटर। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना। इतना आप लोग क्या करेंगे, कॉपी में सबसे पहले इतना करेंगे, यहाँ तक, यहाँ तक करने के बाद फिर ये चीजें लिखेंगे, ठीक है। हम्म, ये चीजों का मतलब ये जो भी है, या ऐसे भी कैसे भी लिख लो, कोई दिक्कत नहीं, सब सही हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। आप बगल बगल भी लगा सकते हो, जगह बहुत होती कॉपी में, हाँ? चलो अब देखिए हमें मिल गया, सब मिल गया इसमें। तो साइन ए का मान कितना हो जाएगा बाबू, हाँ? साइन ए का मान कितना हो जाएगा, लंब बटे कर्ण यानी परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस। इसमें से देखो अगर हम बात करें ए की, ध्यान रखना यहाँ पर ए है ना, तो इसके जो सामने की साइड होगी जिस पर एंगल बनता है, जैसे साइन ए, एंगल बदलने से सारा मान बदल जाता है। तो साइन ए, ए के सामने की जो साइड है वो क्या हो जाएगी, लंब हो जाएगी। लंब का मतलब जानते हो, परपेंडिकुलर। तो सेवन है, ये लंब है, हाँ? और कर्ण, कर्ण कभी नहीं बदलती, हाइपोटेनियस हमेशा वही रहती है, चाहे आप जो भी साइड बदल लो, ठीक है, कभी नहीं बदलती है। तो इसका अगर हम बात करें तो ये बी सी अपान ए सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा बाबू, बी सी अपान ए सी। ये बी सी का मान वहाँ से देख लो सेवन है, ए सी का मान पच्चीस है। ये आपका आंसर हो गया। अगला इसमें और भी कुछ पूछा था, क्वेश्चन दिखाइए स्क्रीन पर तो मैं आपको बताता हूँ।
अगला इसमें क्या पूछा था भाई? कॉस ए भी पूछा था। पहले वाले में ही था ना इसमें? पहला वाला क्वेश्चन में ही था दोनों। साइन ए पूछा था और कॉस ए पूछा था। तो कॉस ए का सूत्र क्या होगा? अभी अभी मैंने लिखा था लाल बटा कक्का ना तो लाल बटा कक्का से क्या हो जाएगा? आधार बटे कर्ण। इसका फार्मूला क्या होगा? आधार बटे कर्ण। यानी इंग्लिश में बोले तो बच्चा बेस अपान हाइपोटेनियस। ठीक है बाबू? तो इसमें अगर हम कॉस ए लेंगे तो इसमें भी सब कुछ वही रहेगा। कोण नहीं बदलेगा तो कोई भी भुजा नहीं बदलेगी, लेकिन सूत्र बदला इसलिए मान बदल जाएगा। तो आधार यानी बेस क्या होगा? भाई इसके सामने की भुजा हाई परपेंडिकुलर है तो ये बेस है 24 यानी ए बी ए बी क्या है? बेस है। क्या है? बेस है। और इसको भी लिख दूँ? चलो लिख देता हूँ। कुछ लोग कहेंगे ये दोनों अलग अलग तरीके से क्यों हो गया? कोई तरीका नहीं बदला है। ऊपर देखो मैं इसका पहले फार्मूला लिखा हूँ, मान नीचे लिखा हूँ। तो ये भी फार्मूला लिख रहा हूँ एक प्रकार से जान लो। तो चलो मान नीचे ही लिख देता हूँ। ये तो अभी ऊपर सूत्र है, सूत्र लिखा हूँ ना हिंदी इंग्लिश में। तो ठीक है, कॉस ए का मान निकाल लेते हैं। आधार बटे कर्ण, भाई आधार यानी बेस ए बी और कर्ण ए सी। ये हो जाएगा बाबू आपका A B upon A C. ठीक है, ए बी का वैल्यू रख दो, ट्वेंटी फोर है, ए सी का ट्वेंटी फाइव। ये हो गया आपका दो। इसको लिख लीजिए जल्दी से, स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं आगे दिखाता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन। जल्दी करिए, हो गया? ठीक है, बहुत जल्दी करिए भाई, डन। स्क्रीनशॉट ले लो बाबू जल्दी जल्दी से, देर मत किया करो। हाँ चलो, तो इसका पहला पार्ट हो गया क्वेश्चन का। दूसरा पार्ट क्या कहता है जरा ध्यान दीजिए, इधर साइड में क्वेश्चन अब दिखाइए। इसका मान भी हम लोग निकाल देते हैं, दूसरे पार्ट का भी क्या कहता है। चलो पहला तो हो गया ना। दूसरा में कह रहा है कि साइन सी और कॉस सी का मान ज्ञात कीजिए ना। देखो क्वेश्चन ऊपर दिख रहा है, हम्म सबसे ऊपर देखो टॉप पे, साइन सी और कॉस सी का वैल्यू निकालना था। ठीक है, इसको मिटा दो, हटाओ जल्दी जल्दी, फटाफट हटाओ भाई, देर नहीं। तो ये हो गया काम खत्म। देखिए साथियों, ये भी ऐसे ही हो जाएगा, इसमें थोड़ा सा अंतर होगा, बिल्कुल थोड़ा सा, एकदम नन्हा सा। वो अंतर क्या है जरा समझते चलो, समझते चलो कैसे होगा। हम्म ठीक है, यहाँ पे समझो, हमें क्या निकालना है अब, साइन सी। हाँ तो साइन सी, देखो साइन सी मतलब कोण बदल गया, अब एंगल बदल गया, ये कोण यहाँ पे बनेगा अब सी। तो इसके लिए सामने की भुजा लंब होगी, यानी जो परपेंडिकुलर है वो क्या है, वर्टिकल जिसे बोलते हैं, इसके सामने की भुजा है, और बेस बीसी हो जाएगी और ये हाइपोटेनियस एसी ही रहेगी। तो साइन सी के लिए क्या हो जाएगा भाई, सूत्र तो वही रहेगा, लंब बटे कर्ण, हाँ यही रहेगा ना, यानी लंब मतलब परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस, ये फार्मूला है। तो ठीक है, मान निकाल लेते हैं।
सीधी सी बात है, अगर हम सी पर एंगल लेते हैं तो इसके सामने की भुजा लंब हो जाएगी, हाँ मतलब परपेंडिकुलर हो जाएगी, तो ये हो जाएगा सामने की भुजा ए बी, कर्ण यानी ये हमेशा वही रहेगी, तो साइन सी का मान आएगा twenty four upon twenty five. Done. इसी तरह इसी में साथियों कॉस सी का मान भी पूछा था बाबू, तो इसका भी फार्मूला वही हो जाएगा, आधार बटे कर्ण, आप सबको पता है, आधार मतलब बेस, कर्ण मतलब हाइपोटेनियस। हम्म, नीचे जगह नहीं, मैं इसलिए का आंसर इसके सामने ही लिख दे रहा हूँ, डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, अब भुजा का नाम नहीं लिखूंगा, ठीक है। आधार बटे कर्ण, तो देखो बाबू ये लंब हो जाएगा सामने, ये नीचे बेस हो जाएगा, ये कर्ण हो जाएगा, तो सात बटा पच्चीस। इसमें किसी को कोई डाउट है? नहीं ना, ठीक है। तो ये हो गया आपका फर्स्ट क्वेश्चन, डन। आगे बढ़े, ठीक है। इसमें और भी कुछ पूछा था, स्क्रीनशॉट इतना ले लीजिए आप लोग, या फिर वीडियो को रोक करके लिखिए, फिर मैं अगला दिखाता हूँ इसमें और क्या पूछा था। बहुत जल्दी करिए, मैं सामने से हट गया हूँ, आप लिखो फटाफट। हो गया? चलिए ठीक है, मैं आगे बढ़ता हूँ। ओके ओके, ठीक है ठीक है, मैं आगे आता हूँ। ओके डन। चलो, तो ये फर्स्ट क्वेश्चन डन हो गया, इसमें और कुछ नहीं पूछा था, नहीं पूछा था ना। सेकंड प्रश्न पे आ जाओ। दूसरा नंबर में क्या पूछ रहा है, आ, बहुत बड़ा इसको नहीं दिखाया जा सकता है। क्वेश्चन सेकंड आसान है, कह रहा है आकृति में tan P minus cot R का मान ज्ञात कीजिए। अब आकृति कहाँ है? आकृति तो शायद आपको दिखाई नहीं गई है, तो वो आकृति मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, you don't worry, ठीक है। आकृति बना के दिखा देता हूँ, आकृति मतलब फिगर। हम्म, चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो भाई, उस आकृति को हम इसी को मान लेंगे जो यहाँ पे बनी हुई है। आप लोग एक बार बनाओगे नीचे फिर से फिगर, उसी में काम नहीं चलाओगे। ये तो मेरा जुगाड़ है, आ, मुझे बोर्ड पे बनाना इसलिए मैं बना ले रहा हूँ। तो बच्चों सेकंड क्वेश्चन का हल शुरू करते हैं। वैसे मुझे मिटाना पड़ेगा इसको भी, हाँ ठीक है। चलो, ये सेवन सेंटीमीटर है, इसको मिटाना पड़ेगा, इसको भी मिटाना पड़ेगा, इसको भी मिटाना पड़ेगा। ओके, दूसरा क्वेश्चन कक्षा 10 की एनसीईआरटी mathematics एक्सरसाइज 8.1, प्रश्न संख्या सेकंड। ठीक है, आ गए सभी तैयार पूरा एकदम? इनके नाम भी बदलने पड़ेंगे हमें, क्योंकि उसमें पी क्यू आर के बारे में बात हो रही है। हाँ, तो भाई इनके नाम भी मैंने हटा दिए, बस बचा क्या है, कुछ बचा ही नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन पढ़िए क्या कहता है। इस आकृति में फिगर में जो दिख रहा है टेन पी और कॉट आर का मान ज्ञात कीजिए। इस फिगर में थोड़ा अंतर है, वो देखो ये है।
देखो भाई ऊपर पी है, इसमें क्यू समकोण है और ये आर है, ठीक है ना बाबू। ये आकृति है जो आपकी किताब में दी गई है ऐसे ही। ये बारह तेरह सेंटीमीटर है, ये बारह है और नीचे वाली नहीं दी है, नहीं दिख नहीं रहा है क्या आपको? अच्छा क्वेश्चन से छुपा हुआ है, क्वेश्चन नीचे आ जाबे, काय को डिस्टर्ब कर के रखा है। चलो ठीक है, अब क्या करेंगे हम लोग, हमें पूछा क्या है, हम लिखेंगे यहाँ पर, क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखो दिया है। दिया है, क्या दिया है भाई, एक समकोण त्रिभुज दिया है, हम्म सबको पता है ना, लिखो दिया है त्रिभुज पी क्यू आर, जिसमें कोण क्यू समकोण है, ठीक है, ये दिया है। निकालना क्या है, ये भी लिख लो इधर साइड में, ज्ञात करना है, ज्ञात करना है, हमें ज्ञात करना है tan P minus cot R, ठीक है, ये ज्ञात करना है। साथियों जब तक हमें तीनों साइड नहीं पता होंगी तब तक हम टेन या कॉट का मान नहीं निकाल पाएंगे, ना ही कुछ ज्ञात कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम इसमें पी क्यू आर का मान निकालेंगे। जब क्यू आर आ जाएगा तो हम टेन पी और कॉट आर का मान कहीं से निकाल के लाके इसमें रखेंगे। हमें टेन पी का मान और कॉट आर का मान कैसे निकालना है ये हमें क्वेश्चन में नहीं दिखाना करके, अगर दिखा दोगे तो कोई गलत नहीं है, लेकिन करना कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। हट नहीं रखा है भाई, हम्म चले आगे बढ़े, ठीक है, ओके चलो ठीक है, क्वेश्चन हटा देते हैं। चलो अब लिखिए, अब पाइथागोरस प्रमेय से, अब पाइथागोरस प्रमेय से, हाँ भाई पाइथागोरस थ्योरम। चलिए साथियों इसमें पाइथागोरस प्रमेय हम सबको पता है क्या होता है, एसी का स्क्वायर होता है यानी कर्ण का स्क्वायर इक्वल ए बी का स्क्वायर और धन बी सी का स्क्वायर, ये हम सबको अच्छे से पता है। तो एसी का स्क्वायर मतलब कितना दिया है, थर्टीन दिया है, हाँ ए बी का स्क्वायर, भाई देखो ये थोड़ा सा मैंने गड़बड़ ये किया, ए सी ए बी लिख दिया, इसमें क्या है ना पी क्यू आर दिया है, तो सीधा सीधा ये मानो कर्ण का स्क्वायर यानी हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल आधार का स्क्वायर यानी बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, हाँ तो इसे हम इस फिगर के अकॉर्डिंग अगर लिखेंगे तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा पी आर का स्क्वायर, क्या बनेगा बाबू, पी आर का स्क्वायर, और ये बेस का मतलब क्यू आर का स्क्वायर, समझते चलो, ठीक है। इस चित्र के अकॉर्डिंग बनेगा ये क्यू आर का स्क्वायर और ये पी क्यू का स्क्वायर।
ठीक है, जैसे लिखा गया उसी के अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे। तो ये बनेगा आपका पाइथागोरस प्रमेय का फार्मूला। ठीक है, डन, ओके। चलो अब हमने लिख दिया पी आर का मान तेरह था, क्यू आर का मान क्यू आर दिया नहीं है तो क्यू आर ऐसे लिख देंगे, और ये पी क्यू दिया है बारह का स्क्वायर। समझते चलिए, बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली किसी को। ठीक है, डन, ठीक है, ओके ओके ओके। चलो अब यहाँ से हम क्या करेंगे साथियों, ये थर्टीन का स्क्वायर ऐसे लिख देंगे, ये बारह का स्क्वायर इधर साइड में आएगा, माइनस में हो जाएगा, उधर प्लस में है, इक्वल क्यू आर का स्क्वायर। इसमें किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं ना। अब तेरह का स्क्वायर आपको पता है कितना होता है, वन सिक्स नाइन होता है, माइनस वन फोर फोर होगा, इक्वल क्यू आर का होल स्क्वायर। याद रखना यहाँ पे स्क्वायर लगेगा बबुआ, ये हर जगह स्क्वायर रहेगा, यहाँ भी स्क्वायर रहेगा। इसको घटा लीजिए, पाँच आएगा, हाँ आ, सबको पता है, दो आएगा यानी पच्चीस आएगा ना। कुल मिलाकर के अगला कितना आएगा, पाँच आ जाएगा, कितना आएगा, पाँच आएगा ना। तो हम सबको पता ही है क्या आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा, equal Q R, Q R बराबर अंडर रूट पच्चीस, कुल मिला के पाँच आ जाएगा ये। इतना तो तुम जानते हो पाइथागोरस प्रमेय वगैरह, तो क्या आएगा पाँच। ठीक है, इतना लिख लिया। अब देखो भाई, समझ रहे हो, ये रफ कार्य है जो मैं इधर करूंगा, ये रफ कार्य है, चाहे तो इसको करके दिखा दो या ना दिखाओ, एग्जाम में कोई जरूरी नहीं है, हमें ये निकालना था। ठीक है, तो हम क्या करेंगे बाबू, टेन पी का मान निकालेंगे कहीं साइड में, ये रफ कार्य है, कहीं भी निकाल लेना, बाद में ला जाके यहाँ पे रख देना। ये मेन सोल्यूशन हो रहा है, ये भी मेन सोल्यूशन का पार्ट है, लेकिन ये नहीं है। ठीक है, हाँ बाकी लेकिन इसको गोचना मत, बगल में लगा देना साइड में कॉपी में, जिससे एग्जामिनर को पता चले कि तुम्हें आता है, निकाले हो, ये ना जाने फलनवा कैसे देखे हो, समझ रहे हो ना, इसलिए चलो। तो टेन पी बराबर क्या होगा, आपको पता है लाल बटा कक्का वाला फार्मूला लगाएंगे बाबू, लाल बटा कक्का, हम्म ये लाल बटा कक्का सूत्र लगाएंगे तो लंब बटे आधार हो जाएगा, क्या हो जाएगा, लंब बटे आधार। तो भाई कोण पी पर बनेगा, ध्यान रखना, लंब बटे आधार यानी कि परपेंडिकुलर अपान बेस। जब कोण यहाँ पर बनेगा तो इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर होगी, पी के सामने की भुजा क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी यानी लंब होगी। तो लंब का मतलब क्या है, पांच है ना, तो ये हम लिखेंगे पांच, डायरेक्टली लिख देंगे। आधार भाई अगर इस पे एंगल बनेगा, इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर होगी, ये हाइपोटेनियस होगी, तो ये बेस होगी, तो बेस कितना है, ट्वेल्व। अगला हमें काम लगेगा कॉट are का, तो कॉट are भी यहीं से निकाल लेंगे। अब ध्यान रखना, अब ये बेस आधार कर्ण इनमें गचर पचर हो जाएगा। अब कोण यहाँ बनेगा ना, तो इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर होगी, ये लंब होगी, ये आधार होगी, ये कर्ण होगी। कोण यहाँ बन रहा है यहाँ, तो ये क्या होगी, ये लंब होगी, परपेंडिकुलर होगी। इसका सूत्र क्या होगा भाई, टेन का तो उल्टा कॉट बताया था, बताया था ना, तो ये सब लिखने की जरूरत है नहीं है यार, ये तो इन्हीं के पड़ोसी हैं, उल्टा होता ना, इसका अपोजिट होता है, तो ये लंब बटे आधार होता है, तो ये आधार बटे कर्ण होता है। नहीं अरे आधार बटे लंब होता है, मतलब उसी का उल्टा हो जाता है बस। तो ये पाँच बटा बारह की जगह पे बारह बटा पाँच हो जाएगा, ठीक है। इसमें किसी को कोई दिक्कत परेशानी कोई डाउट नहीं ना? हम्म, क्यों? मुझे लग रहा है कुछ गड़बड़। कॉट आर है, ओहो सॉरी यार, ये हो जाता, ठीक है जो मैं बताया गलत नहीं है, ये हो जाता, लेकिन दोनों कोण एक समान होते तब। ऐसा जो मैं बताया ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसमें बाबू एंगल अलग अलग है, इसमें पी है इसमें आर है। अगर ये कोण दोनों पी पी होते तब तो ये हम लिख सकते थे जो लिखा हूं, सही है, लेकिन ये कोण इसमें अलग हो गया, ये आर हो गया भाई, इसका कोण यहाँ से देख रहा है, उसका कोण वहां से देख रहा था, तब ये उल्टा नहीं हो सकता, ये गलत है, ठीक है। लेकिन हाँ सूत्र नहीं गलत है, सूत्र तो सही है, आधार बटे कर लंब ही होगा। क्या होगा? आधार बटे लंब होगा, ये फार्मूला गलत नहीं है, बेस अपान परपेंडिकुलर, ठीक है। तो अगर कोण आर पे बनेगा, इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर होगी, यानी ये लंब होगी, ठीक है, और बेस नीचे वाली भुजा होगी, तो ये क्या हो जाएगा पाँच, बेस पाँच है और बारह, दोनों का मतलब एक ही आएगा मान। अब यहाँ लाके मान रख देंगे five upon twelve minus five upon twelve, इतना बुझाने के बाद देखो इसमें ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है, जीरो आ जाएगा। भाई सीधी सी बात है, दोनों एक समान है ना, चाहे तो इनको हल करो चाहे डायरेक्ट जीरो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन थोड़ा हल कर देना, एग्जामिनर जाने का लड़का मेहनती है, ठीक है। इसको लिख लियो, मिटा दूं इसको, साइड में आप कहीं दिखा देना अपनी कॉपी में, इधर साइड में लगा देना या कहीं लगा देना, एग्जामिनर दिख लेगा, खुश हो जाएगा। हम्म, चलो तो क्या करना है, ये तो ऐसे रफ का कार्य था जो मैं अभी मिटाया, इसको दिखाना कोई जरूरी नहीं है, अगर आप नहीं दिखा पाते हो एग्जाम में तो मत दिखाओ, हाँ, लिखना जरूरी नहीं है पेपर में, लेकिन समझना जरूरी है। इसको थोड़ा डिटेल में हल करेंगे तो क्या होगा बाबू, देखो आधार आधार बराबर है, हाँ, तो इसे हम लिख सकते हैं पाँच माइनस पाँच घटेगा जीरो अपान बारह, हाँ, इक्वल जीरो। ये तीन लाइन बुझाओगे तो ऐसे हो जाएगा। हो गया आपका ये सेकंड नंबर क्वेश्चन डन हो गया। अगला क्वेश्चन तीसरा नंबर ध्यान देना, तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है वो भी मैं बताऊंगा, बस प्यार से देखते जाओ, ठीक है, देखो मगर प्यार से। हम्म, चलिए आगे बढ़ें। तीसरा क्वेश्चन देखो, ध्यान दीजिए, ये क्वेश्चन भी वैसे ही है जैसे आपने अभी तक दो क्वेश्चन देखा है, ठीक है। थर्ड नंबर क्वेश्चन ध्यान दीजिए, बहुत आसान है। इसमें कह रहा है कि यदि साइन ए का मान दिया है तो आपको कॉस ए और टेन ए निकालना है। तो प्यारे बच्चों आपको सिंपल में कुछ ज़्यादा नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ एक समकोण त्रिभुज बना लेना है। हम्म, उसमें साइन और कॉस के जो मान दिए गए हैं ले जा करके रख देना है, ठीक है। आ, क्या ऐसा था दोनों चित्र में? ऐसा नहीं था शायद ना। तो मैं तीसरा चलो आपको बता ही देता हूँ तरीका कैसे करना है, फिर कर लेना, ठीक है। देखो समझो, थर्ड नंबर क्वेश्चन में भाई समझना, ये आपके लिए होमवर्क है, लेकिन मैं थोड़ा हिंट्स दे दे रहा हूँ, आप समझते चलिएगा बिल्कुल अच्छे से, ठीक है, दिल से।
सबसे पहले आपको इधर एक त्रिभुज बना लेना है, हाँ, एक ऐसे ट्रायंगल बना लेना है, ठीक है, डन। इसमें देखिए ए बी की बात हुई है ना, टेन ए और कॉस ए निकालना है, यानी साइन ए दिया है, मतलब हम इनके जो नाम लिखेंगे वो ए बी सी की रूप में ही लिखेंगे। अब इसमें क्या समकोण है ऐसा कुछ नहीं कहा है, तो हम कहीं भी कुछ भी लिख सकते हैं ए बी सी, ठीक है। उसके बाद साथियों हमें ये चीज़ निकालना है कि हमें साइन ए दिया है ना, यहाँ पे लिखेंगे दिया है, क्या लिखेंगे यहाँ पर दिया है, मतलब गिवन, ठीक है। क्या गिवन है बाबू, हम्म, ये तीन बटा चार दिया है ना। आपको पता है कि साइन ए बराबर जो सूत्र होता है वो लंब बटे कर्ण होता है, यानी परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस होता है। तो अगर हम यहाँ पर ए लेंगे तो इसके सामने की भुजा ये लंब होगी, ये आधार होगी और ये कर्ण होगी। बोलो होगी कि नहीं? अगर उसको ए लेंगे कोण, तो सामने की भुजा लंब है वो आधार है। तो भाई इसमें हमें लंब और कर्ण दिया है, लंब तीन दिया है, कर्ण को चार दिया है, तो लंब की जगह पर तीन रखेंगे, कर्ण की जगह पर चार रखेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे समझना। अब हमें क्या निकालना है, इसको निकालना है आधार को। आधार को क्यों निकालेंगे भाई, आधार को पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लोगे जैसे मैंने अभी बताया था वैसे ही, ठीक है। अब आपकी सारी कहानी पूरा हो गई ना, यही मेन था, बाकी आगे आप लोग कर लोगे ना। भाई सीधी सी बात है यार बाबू, देखो इसमें क्या निकालना है, कह रहा कि कॉस ए और टेन ए का मान ज्ञात कीजिए। तो कॉस ए बराबर सीधा सा सूत्र लगाओगे आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण, आधार का मान निकाल लोगे पाइथागोरस प्रमेय जैसे अभी मैं बताया था वैसे ही, और कर्ण रख दोगे हो गया। उसी तरह से टेन ए का मान निकाल लोगे, हाँ टेन ए का मान निकाल लोगे, पाइथागोरस प्रमेय अभी मैं बताया हूँ ना भैया, बताया हूँ ना बाबू, चार चौका सोलह, तीन त्रिका नौ, हाँ सोलह में से नौ हो गया कितना आएगा, नौ सात सोलह ना, अंडर रूट सात आएगा, क्या आएगा, रूट सेवन आएगा ना, कर लेना, ठीक है। नहीं आएगा तो कमेंट करके बताना। डन। इसमें किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं ना, जैसे मैंने पहला दूसरा बताया पाइथागोरस प्रमेय लगाओ, इसका मान निकालो फटाफट, रख दो, हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। स्क्रीन पर आपको पूरा क्लियर सब कुछ दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर चौथा, हाँ चौथा नंबर क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि बताने लायक है थोड़ा मोड़ा, वैसे ज़्यादा कुछ नहीं है, इसको भी मैं बता दे रहा हूँ, थोड़ा समझते चलिए। साथियों देखिए इसमें क्या दिया है, कह रहा है यदि कॉट ए बराबर आठ हो तो साइन ए और सेक ए का मान ज्ञात कीजिए। कॉट ए नहीं, पंद्रह कॉट ए दिया है ना, ठीक है। सीधी सी बात है इसमें भी, चलो देखो जो ये पंद्रह कॉट ए दिया है ना बाबू, इसको क्या करोगे पता है, यहाँ से आप कॉट ए का मान निकालोगे। तो कॉट ए निकालना बहुत आसान है, कोई मुसीबत नहीं है, हम्म, बहुत आसान है।
यहाँ पर समझिए, देखिए क्या दिया है भाई, पंद्रह कॉट ए बराबर आठ दिया है ना, आपको दिख रहा है? तो पंद्रह कॉट ए बराबर आठ दिया है, तो बाबू यहाँ से हम निकाल सकते हैं कि कॉट ए का जो मान होगा वो आठ बटा पंद्रह होगा। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? ना हो गया ना? अगर कॉट ए का मान आपको दिया है तो इस तरह से आप एक त्रिभुज बना लीजिए समकोण वाला, और साइन ए और सेक ए का मान निकल जाएगा ना। भाई कॉट ए का जो मान दिया है उसको इस त्रिभुज में लाके रख दोगे, जो एक भुजा बचेगी उसको पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लेंगे। बोलो हो जाएगा ना, जैसे मैंने अभी बताया वैसे ही, ठीक है। तो ये होमवर्क रहेगा, इसलिए आप कर लेना। मैंने जो पहला और दूसरा प्रश्न करवाया है, जिन बच्चों ने उसे ध्यान से देखा है वो इसे सब कर ले जाएंगे, ठीक है। ये क्या है आपका हो गया होमवर्क है। पांचवा भी होमवर्क ही रहेगा, छठवां से हम बताएंगे। ये सभी होमवर्क है जिनमें हिंट दे रहा हूँ, ये मैं करवा नहीं रहा हूँ, ये सिर्फ हिंट्स दे रहा हूँ, होमवर्क है। पांचवा में देखो, इसमें भी ऐसे ही कह रहा है, कह रहा है कि यदि सेक ए बराबर तेरह बटा बारह है तो अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात परिकलित कीजिए। अन्य सभी का मतलब ये है कि देखो मुख्य रूप से तीन त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं, लेकिन अगर हम सभी की बात करें तो कंप्लीटली छह होते हैं, क्योंकि तीन तो मेन होते हैं, तीन उनके अपोजिट होते हैं। तो इसमें अगर हमें सेक ए का मान दिया है, यानी अपोजिट वाले का ही मान दिया है, कॉस के अपोजिट का मान दिया है, यानी हमें साइन, कॉस, टेन, कॉट और कॉसेक इन सब के मान फाइंड करने हैं। तो क्या करोगे आप, एक त्रिभुज बना लो, उसमें सेक ए का मान लंबटे कर्ण के आधार पे, मतलब जैसे भी इसका सूत्र बनता है, रख के सारे मान निकाल लेंगे। नहीं आएगा तो मुझे बताना, ठीक है। छठा प्रश्न है जो बताने लायक है, मैं इसको बता रहा हूँ। देखिए बहुत आसान है ये। कह रहा है कि यदि कोण ए और कोण बी दोनों न्यून कोण हो, एक्यूट एंगल हैं, तो कॉस ए बराबर कॉस बी है। हाँ, तो दिखाइए कोण ए बराबर कोण बी, क्या है सही लिखा है? हाँ सही लिखा है, ठीक है। चलिए छठा प्रश्न हम लोग करेंगे, ठीक है भैया। चलो बाबू रेडी, चलिए कौन सा प्रश्न करेंगे, छठा वाला। सबसे पहले आपको एक समकोण त्रिभुज बनाना है। क्या करना है, सबसे पहले आपको ऐसे एक समकोण त्रिभुज बनाना है, मैंने बना लिया। इसमें कह रहा है कोण ए और कोण बी न्यून कोण है। कोण ए और कोण बी क्या है, न्यून कोण है, यानी ये दोनों कोण समकोण नहीं हो सकते, इनमें से कोई भी, ना ए ना बी। तो यहाँ पर बी नहीं हो सकता है। हाँ, ये दोनों क्या है, न्यून कोण है बोल रहा है, तो हम इसको सी यहाँ लिख देंगे। अब हमारे जो कोण है ये दोनों क्या हो गए, न्यून कोण हो गए ए और बी, लेकिन जो सी है वो क्या है, समकोण है, न्यून कोण नहीं है। आगे कहानी समझ चलना है, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना एक पैसे की। हम्म, मैंने कुछ नहीं किया अभी, ऐसे फिगर बना लिया है, आपको बना लेना है। इसमें आप लिख सकते हो, हम्म, क्या लिखोगे, रचना थोड़ा सा लिखवा दें क्या? देखिए दिया क्या है भाई, दो न्यून कोण, क्या दिया है? दो न्यून कोण कोण ए और कोण बी, ये हमें दिया है, ठीक है। कह रहा है कि दो न्यून कोण दिया है, यानी कोण ए कोण बी क्या है, दोनों न्यून कोण है। तो आप इस चाहे तो लिखेंगे, ये थोड़ा सा लिखने का कोई मतलब नहीं लग रहा, उचित सही नहीं लग रहा है, इसको मत लिखो, दिया है। आप लोग सोच रहे होंगे काहे कटवा रहे हैं, देखो पहले समझ लिया करो, क्योंकि चीज़ें कहीं देख के तो लिखना नहीं है, समझ के लिखना है कि कैसे बेहतर से बेहतर हो सके। तो दिया है में हमें क्या दिया है, कह रहा है कॉस ए बराबर कॉस बी है, मेन ये दिया हमें, तो हम इसको लिखेंगे, ठीक है, कॉस ए बराबर कॉस बी, ये हमें दिया है, मुख्य पॉइंट की बात ये है, ठीक है। तो चलिए हमने क्या किया, एक त्रिभुज बना लिया। अब साथियों यहाँ पर आपको ध्यान देना है, एक्चुअली जो कॉस ए का सूत्र होता है वो क्या होता है, आपको समझ के चलना है, बताओ मुझे। यहाँ पे साइड में ये रफ कार्य में कहीं से आप समझिए, कॉस थीटा हो, कॉस ए हो या कॉस बी हो, कुछ भी हो, इसका सूत्र होता क्या है? लाल बटा कक्का से आपको मैं समझाया था ना, हाँ, आधार बटे कर्ण क्या होता बाबू? कॉस का जो सूत्र होता है आधार बटे कर्ण होता है, ये होता है ना भाई। सीधी सी बात है, क्या होता है, आधार बटे कर्ण। तो इसमें कोई कोण वोण तो दिया नहीं ना, कोई भुजा दी है, बस ये दिया है कि ये क्या है, नब्बे अंश का है, क्योंकि दोनों अगर न्यून कोण है तो वो नब्बे अंश का होगा जो उस पर होगा भाई समकोण पर, सीधी सी बात है। तो साथियों इसी के आधार पर अगर हम इस फिगर में देखें तो कॉस ए का मान क्या, इसके सामने की भुजा लंब, ये क्या है लंब, ये क्या है कर्ण, ये क्या है आधार, इसके लिए ए के लिए। तो आधार बटे कर्ण, आधार क्या है इसमें ए सी अपान ए बी, क्या है ए सी अपान ए बी, समझते चलो, ठीक है, डन, इसमें कोई दिक्कत नहीं। आगे देखो, अगर कोण बी के लिए देखेंगे तो फिर ये लंब हो जाएगी, एंगल जब बी पर बनेगा बाबू तो इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर हो जाएगी, यानी ये लंब हो जाएगी, फिर ये आधार हो जाएगी, लेकिन कर्ण वही रहेगी, हाइपोटेनियस कभी नहीं बदलती है, ठीक है। तो ये बेस हो गया आधार, ये लंब हो गया परपेंडिकुलर या वर्टिकल, हम्म, ठीक है। तो इसके लिए क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण ही सूत्र होता है, तो आधार बी सी और कर्ण A B, B C upon A B. देखो यहाँ पे समझ के चलना बाबू, ठीक। यहाँ से हम एक काम कर सकते हैं, ए बी से ए बी को कैंसिल कर सकते हैं, आप लोगों को सिंप्लीफिकेशन करना आता है। तो ए सी बराबर क्या हो जाएगा, बी सी, ए सी बराबर बी सी। और ऐसी स्थिति में हम क्या लिख सकते हैं, कोण ए बराबर कोण सी बी। ये क्यों लिख दिया मैंने? अब आप कहोगे ऐसा मैंने क्यों लिख दिया, क्योंकि मेरे भाई मेरे बाबू आपने पढ़ा है कि अगर इसमें ए सी बी सी के बराबर है, ए सी मतलब ये और बी सी मतलब ये, तो समान भुजाओं के सम्मुख कोण तो बराबर होते हैं ना? समान भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। तो एसी का सम्मुख कोण क्या है? देखो जरा एसी इसके सामने का कोण ए बी है ना, और बीसी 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 के सम्मुख कोण कौन सा है? बीसी बीसी का सम्मुख कोण ए है, ठीक है। तो मैंने थोड़ा उल्टा लिखा है, आप सीधा भी लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। एसी का सम्मुख कोण बी है ना, बीसी का सम्मुख कोण ए है ना, तो एसी का सम्मुख कोण क्या है? हाँ, एसी का सम्मुख कोण बी है, यहाँ बी लिख लो, यहाँ ए लिख लो, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। चाहे तो कोण ए बराबर कोण बी लिखो या बी बराबर ए लिखो, मतलब एक हुआ, ठीक है। यही सिद्ध करना था। लिख लीजिए नीचे, अतः सिद्ध हुआ। क्या लिखोगे? अतः सिद्ध हुआ। समझ में आया ना? ये आपका छठा प्रश्न भी हो गया। किसी को कोई डाउट है तो बताइए, निसंकोच बताइए, बिल्कुल आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। ये छह क्वेश्चन हो गए। इस एक्सरसाइज में आपके कुल ग्यारह क्वेश्चन है, ठीक है। कितने हैं? ग्यारह हैं। इसको लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं आगे बढ़ता हूँ, जल्दी करिए। क्वेश्चन नंबर सेवन, क्वेश्चन क्या कह रहा है स्क्रीन पे देखिए। कह रहा है यदि cot theta equal seven upon eight, यदि cot theta equal seven upon eight है तो ज्ञात कीजिए क्या, one plus sine theta into one minus sine theta upon one plus cos theta into one minus cos theta. ये हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो हम लिखेंगे दिया है, दिया क्या है भाई? दिया है cot theta equal seven upon eight, ये दिया है। हम सबको पता है छात्रों की जो कॉट थीटा है बाबू वो क्या है, वो कॉट थीटा जो है वो टेन थीटा का उल्टा होता है, अपोजिट होता है, होता है ना। और ये एक फार्मूला आपने देखा होगा लाल बटा कक्का, ये कहानी आप सबको पता है, जिसमें क्या होता है इन अपोजिट वालों के लिए उल्टा लागू होता है ना ये। लेकिन हम पहले टेन का ही निकाल लेते हैं, चलो सीधा सीधा। तो टेन के लिए हमारा यल अपान ए हो जाएगा, यानी टेन के लिए हमारा लंब बटे आधार हो जाएगा। क्यों भैया, यही होगा ना बाबू? टेन के लिए क्या होगा, लंब बटे आधार होगा, किसका, टेन का। तो टेन का उल्टा ये होता है ये, तो इसका क्या हो जाएगा, आधार बटे लंब। क्या हो जाएगा, आधार बटे लंब, मतलब बेस अपान परपेंडिकुलर, ठीक है। क्या हो जाएगा, बेस अपान परपेंडिकुलर। समझ में आया? यानी हमें क्या दिया है, एक समकोण त्रिभुज दिया है जिसका बेस और, और क्या दिया है, परपेंडिकुलर दिया है। चलो ठीक है, कर लेते हैं। इसमें एक चीज अच्छी है कि इसमें थीटा दिया है, कोई भी कोण एबीसी कहाँ लिखना है क्या लिखना है ऐसा कुछ नहीं दिया है, ठीक है। तो हम इनके नाम कहीं भी अपने अनुसार स्वतंत्र रूप से लिख सकते हैं। थीटा की बात कर रहा था, मान लो मैंने माना कि थीटा ये है, मैंने सी पर कोण को मान लिया, ठीक है। तो साथियों इसके सामने की भुजा लंब होगी, क्या होगी बाबू, लंब होगी। तो यानी लंब इसमें भी है, यानी आठ।
नीचे का क्या होगा? आधार होगा। आधार मतलब सेवन, ये हमें दिया है। अब जो ये पूछ रहा है sine one plus sine one minus sine upon one plus cos और वन माइनस कॉस, तो पहले हमें साइन थीटा और कॉस थीटा का मान मालूम होना चाहिए, तभी तो इसमें रखेंगे ना। बोलो, एक कॉट स्क्वायर थीटा का पूछा था तो कॉट स्क्वायर थीटा तो निकाल लेंगे आसानी से, लेकिन पहले वाले के लिए पहले हम साइन और कॉस का मान निकालेंगे, और साइन और कॉस का मान तभी आएगा जब इस त्रिभुज के तीनों भुजाएँ मालूम होंगी। क्यों, सही बोल रहा हूँ ना? तो भाई चलो पाइथागोरस प्रमेय से लिखो बाबू, इसमें क्या लिखोगे? पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए। आधार का कर्ण का स्क्वायर पहले होगा ना, यानी ए सी का स्क्वायर इक्वल ए बी का स्क्वायर और धन बी सी का होल स्क्वायर। ए सी का स्क्वायर हमें नहीं दिया है, इसको ऐसे लिख देंगे। ए बी का स्क्वायर मतलब आठ का स्क्वायर, धन बी सी का स्क्वायर मतलब सात का स्क्वायर। तो भाई ये चौंसठ हो जाएगा बाबू, ये उनचास हो जाएगा। ये तुम सबको पता है, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। इन दोनों को हम जोड़ेंगे, जोड़ लो भाई, नौ छः पंद्रह और पाँच चार नौ एक कितना हो जाएगा? दस। अजीब टाइप का आएगा, एक सौ तेरह आएगा ना, एक सौ तेरह। यानी ए सी बराबर कितना आएगा? Under root one one three. ये आपको मिलेगा under root one one three. ठीक है, क्वेश्चन हटा दीजिए, दिखेगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हमें सब मिल गया। अब हम क्या करेंगे भाई, हम निकालेंगे बाबू साइन थीटा का मान और कॉस थीटा का मान। जब ये मान आ जाएगा तो हम मुख्य क्वेश्चन में ले जाके रख देंगे और हमारा फाइनल में सारा जो मान है वो मिल जाएगा। ठीक है, तो लिखिए साइन थीटा बराबर क्या लिखोगे? थीटा बराबर सूत्र होता है लंब बटे कर्ण। क्या होता भैया? लंब बटे कर्ण, यानी लंब का मतलब परपेंडिकुलर, कर्ण का मतलब हाइपोटेनियस। हाँ, तो इसमें लंब क्या है? अगर हम कोण को थीटा लेते हैं तो लंब क्या है बाबू? लंब इसके सामने यानी आठ और कर्ण क्या अंडर रूट तेरह, ये हो जाएगा आठ बटे अंडर रूट थर्टीन, हम्म वन वन थर्टीन। उसी तरह से कॉस थीटा में अगर आगे बढ़ेंगे तो लाल बटा कक्का के अकॉर्डिंग ये हो जाएगा आधार बटे कर्ण, आधार यानी बेस, कर्ण का मतलब हाइपोटेनियस। तो भाई बेस क्या है? इसके सामने का भुजा ये क्या है? परपेंडिकुलर है, ये बेस है, बेस मतलब सेवन, कर्ण का मतलब वन वन थ्री। समझ में आया? ये हो गया। मुख्य क्वेश्चन में जो पूछा था उसे एक बार दिखाइएगा, क्या कह रहा है, ध्यान से दीजिए, देखिए। मुख्य क्वेश्चन में क्या कह रहा था बाबू, भाई दिखाओ यार, सतवां नंबर ना, ठीक है। कह रहा था वन प्लस साइन थीटा और one minus sine theta upon one plus cos theta और वन माइनस कॉस थीटा, ये निकालना है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इनको हल करेंगे। चलो फर्स्ट क्वेश्चन हम उतारते हैं जो आपके बुक में दिया है, one plus sine theta one minus sine theta.
ऐसे कुछ हमें निकालना है ना। नीचे क्या है? One plus cos theta, one minus cos theta. ये हमें क्या करना है? फाइंड करना है। तो चलो फटाफट क्वेश्चन हटा के इनके मान रख लेते हैं। रख लेना, ठीक है। अ, देखो भाई नीचे थोड़ी कम जगह है बाबू, और ये फ्रैक्शन के फॉर्म में है, इसलिए इसको मान रखने के लिए थोड़ी जगह चाहिए। तो इनके मान मैं आगे लिखूंगा। आपको एक सुझाव बता दूं, सभी बच्चे क्या करोगे, सबसे पहले इतना लिख लो, ये पहली लाइन लिख लेना, दिया है वाला, उसको लिखने के बाद में आप इसको बना लेना पूरा, ठीक है। इसको पूरा बनाने के बाद यहाँ तक लगा लेना, यहाँ तक लगाने के बाद फिर ये साइन थीटा बराबर जो है और कॉस थीटा बराबर जो है, इसको पूरा लिख लेना, ठीक है। अगर आप नीचे ऊपर कॉपी में लिख रहे हो तो, अगर आप नीचे ऊपर नहीं लिख रहे हो, आपकी कॉपी में जगह है, तो जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे बगल बगल भी कर लो, समझ में आया ना, ठीक है। अगर कॉपी में जगह नहीं तो पहले ये पहले वाली लाइन लिखना है, फिर ये पूरा बनाना है, फिर ये लाइन लिखना है बीच वाली, फिर ये लिखना है, फिर इसको बाद में करना है। अब मैं मिटाऊंगा क्योंकि हमारे पास जगह नहीं है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, मिटा के सारे मान रख देंगे, फाइनल में आंसर आ जाएगा। बस यही था मेन आपका सोल्यूशन, ठीक है। कोई डाउट है आप कमेंट करो, मैं बताऊंगा, निसंकोच आप कमेंट करिए, पूछिए, कोई भी डाउट है आप पूछिए। चलिए वन प्लस साइन थीटा, भाई मान इसके यहाँ रखेंगे बाबू ऊपर साइड में, हाँ ठीक है। तो वन प्लस, यहाँ से आ जाओ, one plus sine theta, sine theta का मान अभी अभी आया था एट अपान अंडर रूट कितना है, जो भी है देख लो। लेकिन उसके पहले एक चीज़ और समझो भाई, one plus sine theta one minus sine theta एक सूत्र भी होता है। अगर वैसे भी कोई सूत्र नहीं होता तो ऐसे मान लो A plus B A minus B है ना, A plus B A minus B होता नहीं है, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर होता ना भैया। तो बाबू ये ऐसे बन जाएगा, इसका फार्मूला होता है one minus sine square theta हो जाएगा और ये one minus cos square theta हो जाएगा। ये फार्मूला होता है, A plus B A minus B लगा दो तब भी तो हो जाएगा ना, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर हो जाता है ना। तो इसलिए ये इसको पूरे को हम ऐसा लिख सकते हैं, समझ रहे हो ना? हम्म, नहीं समझे? देखो समझो, ये one minus sine square theta होता है वन प्लस साइन थीटा और वन माइनस ये साइन थीटा, ये फार्मूला होता है, सूत्र होता है, याद रखना, ठीक है। ये इसके बराबर होता है। इसी तरह से छात्रों one minus cos square theta, ये वन प्लस कॉस थीटा और वन माइनस कॉस थीटा, ये दोनों क्या है, ये सूत्र हैं, इन्हें याद कर लीजिए। इसलिए हम इस पूरे को उधर वैसे लिख सकते हैं। अब सारे मान रख देंगे, वन माइनस साइन थीटा का मान है आठ बटा अंडर रूट हाँ वन वन थ्री। और इसका चूँकि होल स्क्वायर है यहाँ पर, इसलिए इसका होल स्क्वायर। उसी तरह से इसमें वन माइनस ये seven upon under root one one three, इसका होल स्क्वायर। इसमें किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं। ठीक है, बहुत आसान है। अब मैं इसको मिटा रहा हूँ। देखिए, मैं जैसे जैसे करता जाऊँ साथ साथ में आप लोग करते जाओ, जिससे कि आपके लिए भी कोई प्रकार की परेशानी ना हो और हमारे लिए भी ना हो। हम्म चलो। देखो भाई, ये अंडर रूट में है ना बाबू, किसी भी नंबर को अगर अंडर रूट में लिखा है, अगर उसका स्क्वायर करते हैं ना तो वो नंबर वैसे उतर जाता है सीधा साधा, उसमें कोई प्रकार का बदलाव नहीं होता है, ठीक है? और आठ अंडर रूट में नहीं है, इसलिए जब इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा? आठ का हो जाएगा चौसठ और ये एक सौ तेरह ऐसे ही रहेगा, ये हो जाएगा वन माइनस सात का वर्ग एक सौ उनचास और ये एक सौ तेरह ऐसे ही रहेगा, ठीक है? आप लोग कक्षा दस में पहुंचो, इतना तो आपको आता ही है, नहीं आता तो बताना। हम्म भाई आठ का वर्ग हो गया चौसठ हो गया, लेकिन इसका वर्ग होगा तो क्या होगा? अगर कोई भी नंबर वर्ग में होता है, उसका वर्ग करते हैं तो वो नंबर आ जाता है बस रियल में, बाकी कोई बदलाव नहीं होता, वर्गमूल हट जाता है, ठीक है? इनके नीचे वन लिखिए, इनके नीचे वन लिखिए, सबका क्रॉस मल्टीपल करिए, तिरछा गुणा जिसे बोलते हैं, तिरछा गुणा हम कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये करो, जगह है, मैं इधर मिटा के इधर करूंगा, ठीक है? चलिए, तो ये सब मैं मिटा देता हूँ, आप लोग इन सबको देख लिए हो, लिख लिए हो, इसमें किसी को कोई प्रकार का अभी संशय नहीं है। संशय मतलब शंका, हाँ? मतलब भय, हाँ? हम्म, चलो तो भैया इनका क्रॉस मल्टीपल कर लेंगे बाबू, यहाँ से हल करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ तेरह माइनस चौंसठ अपान एक सौ तेरह। ये तुम्हें हल करना आता है, मैंने इसका इसमें गुणा किया, इसका इसमें किया, इसका इसमें किया, वैसे इसमें भी हो जाएगा एक सौ तेरह माइनस उनचास अपान एक सौ तेरह, ये कट जाएगा। ये आप घटा के देखो पहले, फिर मुझे बताओ। हम्म सब्ट्रैक्ट कर लो, क्या आएगा बाबू, फोर्टी नाइन, क्या आएगा ये फोर्टी नाइन आएगा। इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट करो तो सिक्सटी समथिंग आएगा, सिक्सटी फोर आएगा ना, घटाना उटाना जानते हो, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। क्या आएगा, सिक्सटी फोर आएगा। कंफ्यूजन में हो ये देखो, घटा लो ना, तेरह में से नौ गया चार, ये बचा दस, दस में से चार गया छः, समझ में आया ना? हाँ, तो ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया क्या, यही तो निकालना था, यही निकालना था, इसका मान ही तो निकालना था, ये हो गया डन। लिख लीजिए आप लोग, इनको लिखना है लिख लीजिए, पहला क्वेश्चन हो गया इसका, यानी आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा था भाई, क्वेश्चन नंबर फाइव, सेवन नंबर हो गया बाबू, सेवन नंबर हो गया। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिए, जल्दी करिए, हो गया। क्वेश्चन नंबर आठवां पे आ जाओ, आठवां देखो भैया, आठवां दिखाओ जल्दी से, क्वेश्चन नंबर आठवां दिखाओ, क्या कहता है, समझना।
आठवां नंबर कह रहा है कि यदि थ्री कॉट ए बराबर फोर है तो जाँच कीजिए one minus tan square A plus नहीं, one minus tan square A upon one plus tan square A बराबर cos square A minus sine square A है या नहीं है, बताइए। ये पूछ रहा है कि ऐसा है या नहीं है, आपको जाँच करके बताना है। तो मुझे ये बताओ कितने बच्चे एनसीईआरटी वाली बुक लिए हो बाबू? लिए हो सभी बुकें? हम्म, अगर आप लोग एनसीईआरटी वाली किताब लिए हो तो आपके सामने ये क्वेश्चन दिख रहा होगा और आप उससे बहुत कुछ सीख गए होंगे, मतलब समझ गए होंगे कि क्वेश्चन क्या क्या रहा है वास्तव में, है ना। चलिए लिखेंगे पहले जो दिया है, फटाफट लिखो, लिखो दिया है, लिखो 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 लिखो, लिखोगे गिवन, इंग्लिश मीडियम वाला लिखेगा बच्चों गिवन। क्वेश्चन नंबर आठवां लिखिए, दिया है, गिवन है three cot A equal four, ये दिया है। तो बाबू हो यहाँ पे कॉट ए बराबर आएगा आपका फोर अपान थ्री, क्या आएगा फोर अपान थ्री। और हमको पता है कि जो कॉट ए बराबर सूत्र होगा वो टेन का उल्टा होता है। टेन का सूत्र क्या होता है, लाल बटा कक्का से लंब बटा आधार, तो इसका हो जाता है आधार बटे लंब, बेस अपान परपेंडिकुलर, ठीक है, बी अपान पी, मतलब समझ रहे हो, बेस अपान परपेंडिकुलर, ठीक है, डन। तो आगे बढ़े, कितना हो गया, पूछा क्या था, बड़ा अजीब टाइप का पूछा है, कह रहा जाँच कीजिए फलाने फलाने बराबर है कि नहीं है। तो कोई बात नहीं, हमें टेन और कॉस और साइन का मान पता होना चाहिए, तभी हम ये जाँच पड़ताल कर पाएँगे। तो इसके लिए पहले हम इधर साइड में एक समकोण त्रिभुज बनाएँगे और इस समकोण त्रिभुज में बना करके पहले जो हमें साइड नहीं दी उसको भी ज्ञात करेंगे और ज्ञात करने के बाद ही कुछ करेंगे, ठीक है। तो कोण ए दिया है, ठीक है, समझना। तो वो देखो यहाँ पे एक चीज़ समझना, हम ए यहाँ पर मान लेते हैं, यहाँ पर बी, यहाँ पर सी, कहीं भी कुछ भी मान सकते हो, लेकिन हमने यहाँ पर माना है। तो हमारे लिए लंब ये सामने की भुजा हो जाएगी, ये आधार हो जाएगी, ये कर्ण हो जाएगी, ठीक है। और चूँकि यहाँ सूत्र में होता आधार बटे कर्ण, तो आधार क्या है चचा, हम्म, क्योंकि हमें आधार बटे कर्ण ये दिया भी तो है ना, यानी इसमें आधार दिया है और कर्ण भी दिया है। आधार चार दिया है, क्या दिया है, अरे ये लंब होगा तो ये आधार होगा ना यार, आधार चार दिया है और और क्या दिया? लंब दिया है ना, लंब क्या दिया है? तीन दिया है। ठीक है, मैंने रख दिया। आप समझ गए ना? मेरी बातों को आप समझ गए? अब जो एक भुजा नहीं दी गई है उसको भी हम निकाल लेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखो पाइथागोरस प्रमेय से, क्या लिखोगे भाई? पाइथागोरस प्रमेय से। तो बाबू देखो यहाँ पर सूत्र होता है ए सी का स्क्वायर इक्वल ए बी का होल स्क्वायर और प्लस बी सी का होल स्क्वायर। सारे फार्मूले लगाओगे, ए बी का होल स्क्वायर मतलब फोर का स्क्वायर, बी सी का स्क्वायर मतलब भाई बी सी, बी सी ये थ्री का स्क्वायर, हाँ तो कर लो ये सोलह प्लस नौ मतलब ये हो जाएगा पच्चीस। ए सी बराबर हो जाएगा अंडर रूट पच्चीस, ए सी बराबर आएगा पाँच, कितना आएगा? ए सी का मान पाँच आएगा। डन, कोई दिक्कत नहीं ना, थोड़ा सब्र करोगे तो सब दिखेगा, कोई दिक्कत नहीं। चलो यानी ये क्या आ गया? पाँच आ गया। अब हम यहाँ पर सारे मान निकाल लेंगे जो हमें जरूरत है, जैसे कि साइन, क्वेश्चन में फिर से देखो एक बार, क्या कि one minus tan square A upon one plus tan square A ये बराबर है cos square A minus sine square A के बराबर है या नहीं है। इसकी जांच के लिए हमें टेन, साइन और कॉस सारे मान मालूम होने चाहिए। तो हम साइन ए का मान निकालेंगे, कॉस ए का मान निकालेंगे और टेन ए का मान निकालेंगे। तो साइन ए बराबर लंब बटे कर्ण सूत्र होता है, सबको पता है। तो लंब बटे कर्ण, बाबू ध्यान देना, कोण ए है सब में वही है, कोण नहीं बदल रहा है, इसलिए लंब कर्ण आधार कभी नहीं बदलेंगे, सब वही रहेंगे, ठीक है। तो ए के लिए लंब तीन हो जाएगा, कर्ण पाँच हो जाएगा, यानी हम रख देंगे क्या? तीन बटा पाँच, ठीक है। क्या रखेंगे? तीन बटा पाँच, ये हो जाएगा तीन बटा पाँच। इसी तरह से कॉस ए का सूत्र क्या हो जाएगा? लाल बटा कक्का से, लाल बटा कक्का से हो जाएगा आधार बटे कर्ण, ठीक है। तो आधार बटे कर्ण, देखो बाबू यहाँ पे समझना, आधार क्या है आपका भाई, आधार क्या है वहां पे देखो ना, अगर ये कोण इस पे बन रहा है तो इसके सामने लंब हो जाएगा, आधार चार हो जाएगा, कर्ण पांच हो जाएगा, यानी चार बटे पांच। इसी तरह से टेन का भी हो जाएगा, लाल, लाल बटा कक्का से लंब बटा आधार, ये आप सबको पता है। तो सामने की भुजा लंब हो जाएगी, आधार यानी तीन बटा चार। समझ में आया ना? ये हमें दिया है। अब हमें जो जांच करना है उसको एक को एल एच एस मान लेंगे, एक को आर एच एस मान लेंगे और दोनों मान हम निकाल लेंगे, है ना। चलिए रख देते हैं, फिर क्या दिक्कत है। लिखिए, इतना लिख लिए, इतना ऐसे कर लो अगल बगल में, कॉपी में इतनी जगह होती है, तुम बगल बगल कर सकते हो। इतना कर लिया, इतना करने के बाद फिर क्या करोगे, उसके नीचे लिखो जो भी निकालना है, हम उसको लिखने चल रहे हैं, ठीक है। अरे भाई एक जो इसके पहले का क्वेश्चन करवाया था उसमें दो पार्ट था ना, दूसरा पार्ट तो तुम ऐसे कर लोगे कि नहीं, सातवें क्वेश्चन में स्क्वायर भी था ना, कॉट स्क्वायर, कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। चलो।
तो चलो इसमें क्या करेंगे, L H S R H S ले लेंगे। सबसे पहले हम एल एच एस ले लेते हैं। हाँ, एल एच एस मतलब लेफ्ट हैंड साइड वाला पद, ठीक है। तो क्या है भाई, स्क्रीन पे देखो, one minus tan square A upon one plus tan square A, ये है one minus tan square A और one plus tan square A. तो ये फार्मूला इधर साइड में हम अप्लाई करेंगे, फटाफट रखते जाएंगे, आंसर दौड़ते आएगा। तीन बटा चार दिया है, क्या दिया बाबू, तीन बटा चार। तो वन माइनस ये थ्री अपान फोर का होल स्क्वायर हो जाएगा और ये one plus three upon four का whole square equal one minus nine upon sixteen और one plus nine upon sixteen. सबके नीचे वन वन लिखिए, ठीक है, तिरछा गुणा करिए। अब इसके बाद में हम यहाँ के बाद में उधर साइड हल करेंगे। भाई सोलह का सोलह में एक में गुणा होगा तो क्या होगा बाबू, सोलह माइनस ये नौ नीचे सोलह, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। सिक्सटीन का वन में मल्टीपल, वन का नाइन में, उसी तरह से इसमें भी होगा। ये हो जाएगा सोलह कम सोलह धन नौ बटा सोलह, सोलह से सोलह कट गया, इसमें से घटाओगे तो नौ आ जाएगा, सात आएगा, ये पच्चीस, सेवन अपान ट्वेंटी फाइव कितना आएगा, सेवन अपान ट्वेंटी फाइव। ये किसका मान आया, एल एच एस का मान आया। अभी हमसे पूछा था कि क्या ये दोनों आपस में बराबर है या नहीं है, इसलिए हम आर एच एस के भी मान को प्राप्त करेंगे। इसको लिख लीजिए, फिर आर एच एस का निकालते हैं, ठीक है, हो गया इतना। चलो अब आर एच एस का मान निकालेंगे, इसी जगह पे निकालेंगे क्योंकि हमें साइन का टाइन के मान की जरूरत है। अगर इसको मिटा देंगे तो हम कहाँ से लिखेंगे। हो गया इतना। अब लिखो आर एच एस, क्या लिखोगे, आर एच एस मतलब राइट हैंड साइड वाले जो टर्म्स हैं हमें उनको हल करने हैं। देखिए पूरा क्लास एंड तक देखना, बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं। पंकज बिल्कुल आपका कमेंट दिख रहा है बाबू, प्रियंका सिंह दिख रहा है कमेंट आपका, मोहित, राजेश अग्रवाल, सुमित और एमडी माजिल, ठीक है, नाम अजीब अजीब से आपके, ठीक है। तो डोंट वरी, आप क्लास पे ध्यान दो बस। R H S, R H S वाला पद क्या है भाई, स्क्रीन पे देखो नीचे दिख रहा है ना, cos square A minus sine square A, क्या दिया है, cos square A minus sine square A. यहाँ पर कोई सूत्र नहीं रखेंगे, सिर्फ कॉस और साइन के मान रखेंगे। तो कॉस ए का मान चार बटा पाँच दिया था बाबू, इसका होल स्क्वायर कर दो। साइन ए का मान तीन बटा पाँच दिया था, इसका होल स्क्वायर कर दो।
फाइनल में आपका हो जाएगा चार चौका सोलह बटा पच्चीस माइनस तीन का नौ बटा पच्चीस। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। सोलह में से नौ घटा लोगे, सोलह माइनस नौ बटा पच्चीस, फाइनल में आपका आएगा सात बटा पच्चीस, ये आंसर हो जाएगा। अरे वाह, आंसर नहीं आंसर नहीं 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 नहीं, ये क्या हो गया? आर एच एस हो गया ना। अब क्या करोगे आप पता है, अभी आपने देखा कि एल एच एस भी इतना ही आया था, बोलो आया था कि नहीं आया था? एल एच एस भी इतना ही आया था ना, तो आप लिखोगे यहाँ पर L H S equal R H S, हाँ, L H S equal R H S. पूछा क्या था क्वेश्चन में? कह रहा था क्या ये आपस में बराबर है या नहीं है। हम्म, आप नीचे लिख दो, अतः अतः one minus tan square A upon one plus tan square A बराबर cos square A minus sine square A है। हाँ, मतलब दोनों बराबर हैं, ठीक है। या फिर लास्ट में एल एच एस बराबर आर एच एस लिख दोगे तो भी समझने वाले समझ जाएँगे, हो गया। तो ये दोनों तरीका आप कुछ भी कर सकते हो। इसमें किसी को परेशानी दिक्कत नहीं ना, कोई परेशानी नहीं ना। चलिए तो लिख लीजिए, आपका आठवां नंबर हो गया डन। इसके बाद अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। ध्यान देना, नौ नंबर क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है, स्क्रीन पर है, बहुत ही प्यार से दिख रहा है, आप उसे देखिए और समझिए। क्या कहता है, कह रहा है कि दिया है, क्या दिया है, tan A equal one upon root three equal क्या लंबटे आधार इक्वल पी अपान बी, मैंने लिखा है, दिया है। क्यों, क्या है इसका मतलब जरा समझिए। एक्चुअली टेन ए बराबर ये तो हमें दिया है क्वेश्चन में, आप देखिए नीचे स्क्रीन पे सबके नीचे दिख रहा है, सबसे नीचे। और टेन ए का जो सूत्र होता है त्रिकोणमिति अनुपात में, वो लंब बटे आधार होता है, मैंने बताया है ना, लंब बटे आधार। लंब को इंग्लिश में परपेंडिकुलर बोलते हैं, आधार को बेस बोलते हैं, इसलिए मैंने पी अपान बी लिखा, यानी ये सीबीएसई वाले के लिए, हाँ? ठीक है भाई। अगर कोण को हम इस पे मानेंगे बाबू और बी जो है समकोण है, सी ए है, <clears throat> तो हमारा जो लंब होगा परपेंडिकुलर वो इसके सामने वाली साइड होगी, मतलब बी सी होगी। <clears throat> ये क्या होगी, लंब होगी। अगर ये लंब होगी तो ये आधार होगी और ये कर्ण होगी, ठीक है। तो हमें क्या दिया है, दो साइड दी गई, लंब और आधार दिया है। तो लंब क्या है भाई, वन है, आधार क्या है बाबू, तीन है, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना, लेकिन ये तीन नहीं दिया है, अंडर रूट में तीन दिया है, तो आप यहाँ पर अंडर रूट तीन लगाएँगे, ठीक है, हो गया। अब एक साइड इसमें नहीं पता हमें, उसको क्या करेंगे, पाइथागोरस प्रमेय से निकालेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लिखोगे पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। ए सी का होल स्क्वायर इक्वल आप लगाओगे ए बी का स्क्वायर धन बी सी का स्क्वायर, ठीक है। तो ए बी का स्क्वायर, ए बी मतलब अंडर रूट तीन का होल स्क्वायर और धन बी सी का होल स्क्वायर यानी वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो इसका स्क्वायर हो जाएगा तो ये तीन रहेगा प्लस वन, आपको पता है कि तीन का होल स्क्वायर कुछ भी करोगे तीन ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। डन। इस तरह से मेरे साथ ही ये चार हो जाएगा और ये ए सी बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट चार, तो ए सी बराबर आएगा दो। ये आप सबको पता है, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं ना, कोई डाउट नहीं। आगे बढ़ें, यानी हमें जो है वो ए सी भी मिल गया। क्वेश्चन में पूछ क्या रहा था, एक नज़र मैं फिर से दिखाऊंगा, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं, कुछ ना बताऊं। देखो क्वेश्चन कह रहा था कि साइन ए, पहला इसमें दो पार्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन में। हम्म, कह रहा कि sine A cos A plus cos A sine C का मान ज्ञात कीजिए। तो पहले हम जो जो कह रहा है उसका मान सब यहाँ पर फाइंड कर लेंगे, ठीक है, तब निकालेंगे। तो यहाँ पर हमें साइन ए का मान निकालना है, साइन सी का भी मान निकालना है, पहले इकट्ठा लिखेंगे साइन वाले जो भी हैं। कॉस ए का मान निकालने हैं, क्यों कॉस ए निकालने हैं ना, हम्म, और कॉस का सी का भी मान निकालना है। ये हमें इतने मान पहले फाइंड करने हैं, तब हम इन दोनों क्वेश्चन के पार्ट को कर सकते हैं, ठीक है। साइन का सूत्र होता है बाबू लंब बटे कर्ण, हम्म, यानी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो अगर हम कोण ए पर मानेंगे तो लंब उसके सामने की भुजा होगी, होगी ना। तो ये क्या है, कोण ए पर बनेगा तो इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर होगी, यानी लंब होगी, जिसका मान है एक, वन, वन है ना। और ये आधार होगा तो ये कर्ण होगा, यानी ये वन अपान टू। नहीं समझ में आएगा बिल्कुल बता देना, ठीक है। अगर मैं ऐसे थोड़ा सा और समझने के लिए आपके लिए लिख दूं, ये हो जाएगा वन किसका मान है, बी सी का और ए सी, यानी साइन ए बराबर क्या हो जाएगा, बी सी अपान ए सी। लेकिन बी सी ए सी से नहीं मतलब, ये तुम्हें समझने के लिए मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। हमारा मेन उत्तर वन अपान टू है। इसके लिए भी सूत्र तो वही होगा, लंब बटे कर्ण ही होगा। आप कहोगे फिर दोबारा काहे लिखे हो भाई, कोण बदलेगा तो लंब कर्ण का मान बदल जाएगा बाबू, लेकिन सूत्र वही रहेगा, ठीक है। लंब कर्ण के मान बदल जाएंगे। कोण सी है इसमें, हम कोण यहाँ पर लेंगे, अब सी पर, याद रखना इस पे नहीं लेंगे। तो हम यहाँ खड़े होके अब देखेंगे सी पर, तो इसके सामने की भुजा लंब होगी, और ये क्या है, कर्ण कभी नहीं बदलती है, कोण चाहे जहां चला जाए, यहाँ वहां वहां, ठीक है। तो समकोण त्रिभुज में हमेशा नब्बे के सामने वाली भुजा कर्ण होती है। ये नब्बे बन रहा है ना, इसके सामने की भुजा हमेशा क्या होती है, कर्ण होती है। कोण इस पे बनेगा तो इसके सामने की भुजा लंब हो जाएगी, यानी रूट तीन और कर्ण दो, यानी रूट तीन बटा दो, क्या हो जाएगा, रूट तीन बटा दो। रूट तीन किसका मान था, ए बी का, दो क्या मान था, ए सी का। कॉस में आ जाओ, कोण ए पर बन रहा है, ध्यान देना, कोण ए पर बन रहा है बाबू, तो ए से देखेंगे, यहां से सामने की भुजा लंब होगी, ये आधार होगी, ये कर्ण होगी। तो इसका सूत्र क्या होता है, लाल बटा कक्का से आधार बटा कर्ण।
आधार बटा कर्ण होता है ना, तो इसके सामने की भुजा क्या होगी, लंब होगी। आधार क्या है, ये है ना, ये आधार है, ये कर्ण है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, रूट तीन बटा दो। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना, कोई प्रॉब्लम होगी तो बता देना, ठीक है। इसी तरह से सी का निकाल लो, इसका भी सूत्र आधार बटे कर्ण ही होगा, आधार बटे कर्ण होगा। हम्म, अगर जब कोण सी पर बनेगा तब ध्यान देना, सी पर बन रहा है, इसके सामने की भुजा लंब, ये आधार ये कर्ण, तो भाई हमें चाहिए आधार और कर्ण, तो सामने की भुजा लंब, नीचे वाली आधार, आधार यानी वन और कर्ण यानी दो। मान इन भुजाओं के भी लिख दो, वन किसका मान था, बी सी का, दो किसका मान था, ए सी का, रूट तीन किसका मान था, ए बी का, दो किसका मान था, ए सी का। ये मैंने इसलिए लिखा आपको समझने के लिए कौन कौन सी भुजा का मान रखा गया है, ठीक है। इतना लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं क्वेश्चन फिर से आपको आगे करवाता हूँ, ठीक है। अब सब कुछ हो गया है, बना बनाया, मतलब खाना तैयार हो गया, केवल खाना है। हाँ, यानी जो भी चीजें जरूरतें थी उन जरूरत की चीजों को यहाँ पर लिख लिया गया है, ठीक है। अब आपको सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन का सोल्यूशन करना है। ओके डन। चलिए तो भाई जिनकी जरूरतें थी उनको मैंने प्राप्त कर लिया है, अब हमें क्वेश्चन करना है। तो इसका फर्स्ट पार्ट हम ऊपर साइड में लिखेंगे बाबू, यहाँ पर ध्यान देना। फर्स्ट पार्ट कहता है sine A into cos C, ये आपको निकालना है, sine A into cos C, इसके आगे दिख रहा है ना, और है इसमें कॉस ए साइन सी, क्या है, कॉस ए साइन सी। हमें इसके क्या करने हैं, मान फाइंड करने हैं। तो साइन ए का मान जो आया है उसे ला के रखो एक बटा दो, साइन ए का मान क्या आया है एक बटा दो इंटू कॉस सी का मान क्या आया है बबुआ, कॉस सी मतलब ये भी एक बटा दो ही है, प्लस कॉस ए का मान क्या आया है देखो रूट तीन बटा दो, और साइन सी का मान भी वही है, मतलब ये सब बराबर हो गए संयोग से, ये लो, ठीक है, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं। इनका मल्टीपल करोगे आपस में बाबू, ये वन अपान फोर हो जाएंगे, और ये प्लस देखो अंडर रूट तीन का अगर अंडर रूट तीन में गुणा करेंगे, मैं तुम्हें बहुत बार बताया हूँ, एक्चुअली अंडर रूट नौ होगा, इसका वर्गमूल करेंगे तो तीन आएगा। ये इसका पूरा डिटेल है जो यहाँ पर फुल डिटेल में देख लो, दिख रहा है ना, ये पूरा डिटेल है। लेकिन वास्तव में अगर हम शॉर्टकट में करना चाहें तो आप ये समझ लो कि कहीं भी अगर ऐसे आपको मिले कोई भी संख्या वर्गमूल में है, उसका स्क्वायर है, तो उसका आंसर हम शॉर्टकट में वो नंबर लिख देते हैं वर्गमूल और वो रूट दोनों हटा देते हैं बस। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, ये तीन बटा नीचे दो दो का चार, बस हो गया। इस तरह से हर हर बराबर है तो नीचे वैसे रह जाएगा, वन प्लस थ्री ये जुड़ जाएगा, ठीक है। इसका आंसर कितना आएगा आप लोग समझ गए होंगे, कमेंट कर दो फटाफट चचा। चलो तो।
वन आएगा ना? हम्म कर लो कर लो, देर ना करो, बिल्कुल फटाफट जल्दी जल्दी से बोलते रहो। हम्म वन आएगा ना? ठीक है। तो इस तरह से आपका क्या हो जाएगा, ये फोर अपान फोर, ये कट जाएगा, one upon one equal one. क्या आ गया एक, लिख लीजिए। नाइन नंबर का फ़र्स्ट पार्ट हो गया डन। इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को ना, कोई परेशानी नहीं, सब कुछ मस्त, एकदम टॉप। चलो ठीक है, ओके, एकदम क्लियर है ना? हम्म एकदम मस्त है। इसको जल्दी नोट करो, सेकंड पार्ट दिखाता हूँ, बहुत जल्दी करो फटाफट, फास्ट। सेकंड पार्ट देखिए आपके सामने आ चुका है अगला इसमें का, इसमें दो पार्ट थे ना, तो चलो भाई रख लो cos A into cos C minus sine A into sine C. तो कॉस ए का मान क्या है, रूट तीन बटा दो, क्या है भाई, रूट तीन बटा दो into cos C, cos C का मान एक बटा दो है, minus sine C, sine C का मान रूट तीन बटा दो है, और साइन, सॉरी साइन ए था पहले यार, तो साइन ए का मान एक बटा दो है, ठीक है, एक बटा दो है, उसके बाद फिर रूट तीन बटा दो रहेगा। ये कुछ ऐसा है क्योंकि साइन ए का मान एक बटा दो है, साइन सी का मान रूट तीन बटा दो है। इनको हल करेंगे, आपको पता है कि ये रूट तीन हो जाएगा, ये दो दूना चार हो जाएगा, माइनस वही यहाँ पर भी हो जाएगा। क्यों भाई, मुझे तो लग रहा है ये भी गड़बड़ा गया का, जीरो हो जाएगा का। हम्म यहाँ पर एरो लगा सकते हैं, तो अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट तीन अपान फोर हो जाएगा, क्योंकि हर हर बराबर है, तो जीरो अपान फोर दिख रहा है ना, बराबर फाइनल में जीरो आएगा, सुनना आएगा। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना। इस तरह से आपका प्रश्न संख्या नौ भी समाप्त होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन भी कंप्लीट हो गया, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हम्म कोई दिक्कत नहीं ना किसी को, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी, आगे बढ़ें। चलिए बहुत जल्दी, फास्ट, वेरी गुड, चलिए ठीक है, डन। अगली प्रश्न संख्या दस और ग्यारह, ध्यान दीजिएगा और समझिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन और इलेवन कैसे होगा, जरा ध्यान देना बाबू, समझना क्या कह रहा करने को, थोड़ा समझना। हम्म थोड़ा नहीं मतलब पूरा समझना क्या कह रहा है। देखो कह रहा है कि त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, जिसमें पी आर धन क्यू आर बराबर पच्चीस सेंटीमीटर है, पी क्यू बराबर पाँच सेंटीमीटर है, साइन पी कॉस पी और टेन पी के मान ज्ञात करने हैं। ठीक है, ये आपको क्या करना है, फाइंड करना है। तो बहुत आसान है, सिंपल सा है, डोंट वरी, कोई दिक्कत नहीं है, कर लेते हैं हम लोग। कैसे भाई, त्रिभुज पी क्यू आर एक बना लो, जैसे अभी मैं समकोण त्रिभुज बना रहा था, इसमें कह भी रहा कि कोण क्यू समकोण है, इसमें पी क्यू धन क्यू आर पच्चीस सेंटीमीटर है और पी क्यू पाँच सेंटीमीटर दिया गया है। तो इसमें से जो एक नहीं दिया गया उसको निकाल लोगे ना, निकाल के और मान निकाल लेना, इसको आप लोग होमवर्क करोगे, ठीक है।
मैं कहो तो थोड़ा सा तरीका बता देता हूँ। हम्म? कर लेना वैसे हिंट्स मिल जाएगा, इतना बहुत है, चलो। नहीं आएगा तो बताना, वैसे आप लोगों को भी कुछ करना चाहिए थोड़ा बहुत ना। ठीक है? चलो क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए। इलेवन नंबर क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा सा आपको समझने लायक है। कह रहा बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य हैं या असत्य हैं, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। मतलब इनको बताना तो है, लेकिन कारण भी बताना है, ठीक है? तो इलेवन नंबर प्रश्न का पहला पार्ट क्या है, सत्य है कि असत्य है ये बताना है और उसका रीजन देना है कि भाई क्यों। तो चलो पहले पार्ट में पढ़ते हैं। कह रहा है कि टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है। भाई ये कौन सी बात है? हम्म टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, ये तो हो ही नहीं सकता है भाई, कुछ भी हो सकता है, अलग अलग हो सकता है। हाँ तो पहला क्या है, असत्य है। क्यों है मैं बता रहा हूँ, सुनो, ये फॉल्स है। टेन ए का मान हमेशा एक से कम होता है, tan A is less than one हमेशा। ये कोई रूल नहीं है, ये कोई ऐसी विधि नहीं है कि ऐसा होता है, ज़्यादा कम हो सकता है। कैसे? कारण सहित बताने को बोला है तो आप एक काम करो, चलो कारण में थोड़ा डिटेल में बता देता हूँ। आप इधर साइड में एक समकोण त्रिभुज बनाइए, ऐसे एक समकोण त्रिभुज बनाइए, बना लिया। इनके नाम लिख लो, को भी आ, कुछ भी लिख लो, ए बी सी मैंने लिख लिया, क्योंकि हमें दिखाना है कि टेन ए का मान हमेशा एक से कम नहीं होता है, ठीक है। तो हम इनकी भुजाएँ कुछ भी मान सकते हैं, हमें सिर्फ सिद्धि तो करना है ना। वैसे ये पूछा है कारण बताओ, इसलिए बता रहा हूँ, नहीं कोई जरूरी नहीं था। तो इनकी भुजाएँ हम कुछ भी ले सकते हैं, मान लो आधार को ले लिया बारह है, इसको ले लिया पाँच है, ठीक है। आप समझना, समझना यहाँ पे थोड़ा सा, ठीक है, डन। तो साथियों अगर यहाँ से हम टेन ए का मान निकालें इस सूत्र से तो क्या होगा मुझे बताओ। हाँ, टेन ए का मान क्या होगा भाई? लाल बटा कक्का से अगर आप सूत्र लगाओगे, ये लाल बटा कक्का, हाँ ये आप सबको पता ना बाबू, मालूम है ना ये? तो ये यल अपान ए होगा ना, टेन का मान यानी लंब बटे आधार, बोलो होगा कि नहीं? क्या होगा? लंब बटे आधार होगा ना भाई, होगा ना बाबू, लंब बटे आधार। तो देखो इसमें इसके सामने की भुजा लंब, ये आधार, यानी हम कह सकते हैं सामने की भुजा लंब यानी बारह और बटा पाँच। यहाँ से इस फिगर के अकॉर्डिंग टेन ए का मान बारह बटा पाँच आ रहा है। अगर बारह बटा पाँच को आप भाग दे के देखो आपस में तो कितना आएगा? भाग दोगे तो टू पॉइंट फोर समथिंग आएगा, बोलो आएगा ना? अब टू पॉइंट फोर क्या वन से कम है? बोलो टू पॉइंट फोर क्या वन से कम है? नहीं है ना। तो कैसे कह रहा है ये क्वेश्चन में कि टेन ए का मान हमेशा एक से कम होता है? भाई कुछ भी रख सकते हो इस पे, हमें तो सिद्धे करना ना, ये तो इल्जाम लगा रहा सीधा सीधा। यहाँ से भी ये सिद्ध हो जाता है क्या, two point four is greater than one. क्या कह रहा क्वेश्चन में कि टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, ये तो एक से कम हुआ, ठीक है।
यानी कहने का मतलब इसके अकॉर्डिंग ये सही हो गया ना, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है। ये मान हमने अपने से रखे थे ना, हम चलो इनको थोड़ा बदल देते हैं, उसमें क्या जाता है। ये पहली कंडीशन मैंने चेक किया जिसमें ये दिखा रहा है कि हाँ टेन ए का मान एक से कम होता है, लेकिन दूसरी कंडीशन एक और देख लेते हैं, उसमें क्या जाता है, एक और देख लो। हम इसको पाँच मान लें, इसको बारह मान लें, तब क्या होगा भाई? हमें मानना ही तो है, हमें सिद्धि तो कर, मतलब हम कुछ भी मान सकते हैं ना, ऐसा कहीं कुछ कहा तो है नहीं। तो इसमें जरूरी नहीं कि हम बारह और पाँच ही माने, इस पे तुम कोई गिनती मान लो, इस पे कोई मान लो। हमने लिया ट्वेल्व और फाइव चुना है तो ठीक है, चलो। तो अब क्या होगा यहाँ पे समझना, दूसरी कंडीशन में भी समझ लो। अगर हम बारह और पाँच मान लेते हैं तो भाई लंब पाँच हो जाएगा, ये हो जाएगा। इसको अगर भाग देंगे बाबू, आप लोग भाग दे के देखो एक बार, तो आपको पता है ना क्या आएगा भाई। पाँच में बारह से भाग करोगे, जीरो बार जाएगा, जीरो फाइव आएगा, दशमलव बढ़ाओ, जीरो उतारो, बारह चौक अड़तालीस ना घटाने पे कितना आया दो, जीरो उतारा, बारह एकम बारह, मतलब zero point four one something आएगा, जो भी आएगा ना। तो क्या है ये, ये zero point four one something जो भी है, ये वन से कम है कि ज़्यादा है? लेस देन वन है ना, एक से छोटा है ना ये, है ना। यानी जो ये अवधारणा कह रहा था कि टेन ए का मान हमेशा एक से ज़्यादा होता है, वो सॉरी एक से कम होता है, ऐसा हुआ नहीं। देखो मैंने एक मान जो रखा पहला, तो उसमें टेन ए का मान एक से ज़्यादा था, हाँ, दूसरे में क्या है, टेन ए का मान एक से कम है। तो ये असत्य है, टेन ए का मान हमेशा एक से कम होता है, ऐसी कोई अवधारणा नहीं है। ये जो लिखा गया वो गलत है, यहाँ से ये गलत सिद्ध हुआ, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना, कोई डाउट है तो बता देना, बिल्कुल भी आप टेंशन मत लेना एक भी पैसे का, ठीक है। अगला इसका सेकंड पार्ट देखिए, सेकंड पार्ट में क्या बोल रहा है ये करने को समझिए। सेकंड में कह रहा है कि कोण ए के किसी मान के लिए सेक ए बराबर बारह बटा पाँच है, कोण ए के किसी मान के लिए, हम्म ठीक है, देख लेते हैं। दूसरा वाला सत्य है कि असत्य है बाद में लिखेंगे। कह रहा है कोण ए के किसी मान के लिए, इसमें और कुछ नहीं दिया है। आ, क्या दिया है, सेक ए का मान बारह बटा पाँच है, तो ठीक है, हम इसको भी रख के ट्राई कर लेते हैं त्रिभुज में। आ, हम लिखेंगे पहले सेक ए, भाई सेक ए जो है वो कॉस का उल्टा होता है, आपको पता है ना। कॉस का सूत्र क्या होता है, लाल बटा कक्का से आपको पता है कॉस का सूत्र क्या होता है बबुआ, ये लाल बटा कक्का, या एक और समझ लो, ये पंडित बदरी प्रसाद हर हर और भोले, ये भी दोनों मतलब समझ लो, दोनों को बता देता हूँ। यल का मतलब लाल बटा कक्का, का का मतलब कर्ण, इसमें पंडित पी मतलब परपेंडिकुलर, एच मतलब हाइपोटेनियस, पी मतलब बेस, एच मतलब हाइपोटेनियस, यानी हाइपोटेनियस मतलब कर्ण, कर्ण।
तो देखो सबका मतलब वही हुआ, इसमें यल का मतलब लंब है, इसमें पी का मतलब परपेंडिकुलर यानी हिंदी में लंब बोलते हैं, इसमें ए का मतलब आधार है, इसमें बी का मतलब बेस है, बेस मतलब आधार, इसमें यल का मतलब लंब है, इसमें पी का मतलब परपेंडिकुलर यानी लंब है। ये इंग्लिश वर्जन ये है, ये हिंदी वर्जन है बस, समझ गए ना? इसका मतलब यही होता है। तो भाई बाबू हमें क्या निकालना है? हमें सेक निकालना है। सेक कॉस का उल्टा होता है तो कॉस दूसरे पे आता है, पहले साइन फिर कॉस फिर टेन ना। तो ए बटा के यानी कॉस का सूत्र होता है आधार बटे कर्ण। क्या होता है? आधार बटे कर्ण। तो चचा जो इसका होगा ना बाबू वो कर्ण बटे आधार होगा। क्या होगा? कर्ण बटे आधार, समझ रहे हो ना? और इसमें कह रहा है कि सेक ए किसी मान के लिए जो है बारह बटा पाँच है, ये बारह बटा पाँच हमने इसका लिखा, यानी हमें कर्ण बारह दिया है, हम इसको बारह लिख सकते हैं, और आधार क्या दिया? पाँच दिया है। अगर यहाँ पर ए लेंगे तो ये लंब हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है क्या ये किसी मान के लिए ऐसा है या नहीं है ये बताना है। भाई सीधी सी बात है, ये कर्ण है, ये क्या है? आधार है। तो क्या ये लंब निकल सकता है? हाँ निकल सकता है, कर लो। बारह बारह में एक सौ चौवालीस पचम पच्चीस, एक सौ चौवालीस से पच्चीस घटा लो, एक सौ चौवालीस से पच्चीस घटाओगे ना, करके देखो, इसको करना नहीं, सिर्फ हाँ या नहीं बताना है। तो घटा के देख लो, चौदह में से पाँच गया नौ, हम्म भाई यार हमें लगता है सात आएगा ना, चलो ऐसे घटा लो, हमें लगता है सात आएगा, करके देखो, नौ पाँच चौदह, नौ आएगा, तेरह में से दो गया, इसमें से एक उधार गया था, हाँ तो ये कितना बचा है? तीन, तीन में से दो गया एक, एक सौ उन्नीस। यानी कहने का मतलब ये अंडर रूट एक सौ उन्नीस आएगा। आपको पता हो गया, आप लोग समझ गए होंगे मेरी बातों को कि ये एक त्रिभुज बनना संभव है। बोलो है ना संभव? अगर ये मान कर्ण से बड़ा आ जाता तो हम कहते कि ये संभव नहीं है, क्योंकि किसी भी त्रिभुज की, समकोण त्रिभुज की कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, ठीक है, किसी भी समकोण त्रिभुज की कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है। लेकिन आपको पता है कि इसका जो भी मान आएगा वो बारह से कम ही आएगा। बोलो बारह से कम आएगा ना? तो भाई समकोण त्रिभुज के लिए क्या चाहिए? कर्ण सबसे बड़ी भुजा चाहिए, बाकी आधार लंब कुछ भी हो सकता है, ये उसको पालन कर रहा है, है ना? तो लिखेंगे सत्य। क्या लिखेंगे? ये सत्य है, यानी किसी भी मान, वो किसी एक मान के लिए सेक ए का मान बारह बटा पाँच हो सकता है, ऐसा हो सकता है, ये सत्य है, ठीक है, समझ में आया? इसका तीसरा पार्ट देखो बाबू, कह रहा है कि कॉस ए कोण ए के कॉसेंट के लिए प्रयुक्त एक संक्षिप्त रूप है। बताओ, जो कॉस ए है कह रहा है कॉसेंट के लिए, हम्म कॉसेंट के लिए प्रयुक्त एक संक्षिप्त रूप है। एक्चुअली आपको मैंने नहीं बताया, अभी कोई जरूरत नहीं पड़ी। ये जो साइन कॉस टेन हम लोग बोल रहे हैं, बार बार बक रहे हैं ना, ये पूरा नाम नहीं है, ये इनका शॉर्टकट नाम है। जैसे किसी का नाम है पंडित राम प्रसाद, तो लोग कहते हैं पी आर प्रसाद, हाँ?
पी आर प्रसाद अगर बोलें तो पी मतलब पंडित, आर मतलब राम, प्रसाद मतलब प्रसाद। तो पी आर प्रसाद बोले या पंडित राम प्रसाद बोलें? पंडित राम प्रसाद फुल नाम है और पी आर प्रसाद शार्ट नाम है। तो वैसे साइन कॉस टेन जो है ना शॉर्टकट नाम है, ये फुल नाम नहीं है। हम्म देखो कॉस का जो फुल नाम है वो क्या पता है तुम्हें? कॉस ए का फुल नाम है कोसाइन। क्या है? कोसाइन। ओके, और जो कॉसेक का फुल नाम है ना बाबू, कॉसेक, कॉसेक का फुल नाम होता है कॉसेंट। क्या होता है? कॉसेंट होता है, ठीक है। यानी कॉस आ, क्या कॉसेक ए का जो फुल नेम है वो कॉसेंट है। इसमें पूछा क्या था? कह रहा है जो कॉस ए है वो कोण ए के कॉसेंट के लिए प्रयुक्त होता है, नहीं, ये कॉसेक के लिए प्रयुक्त होता है। ये जो इसमें कहा है वो किसके लिए प्रयुक्त होता है? कॉसेक के लिए प्रयुक्त होता है, कॉस के लिए प्रयुक्त नहीं होता है। समझ में आया? यानी कॉसेंट जो है वो कॉसेक के लिए प्रयोग होता है, कॉसेक के लिए, किसके लिए? इसके लिए, इसके लिए प्रयुक्त होता है। लेकिन ये कह रहा है कि इसके लिए प्रयुक्त है, नहीं, इसके लिए तो ये प्रयुक्त होता है ना, कोसाइन होता है ना, ठीक है। तो हम बोलेंगे ये क्या है? असत्य है। क्या है ये? असत्य है, ठीक है, डन। इसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं ना? नहीं। चलो देखिए समझते चलिए, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, सब बहुत ही मजेदार है, बहुत आसान है। अगर आप एक बार समझ गए ना तो नैया पार है, एक बार समझ गए तो नैया पार है बाबू, नैया पार है। चलो डन, आगे बढ़े, ठीक है। अगला कह रहा है कि कॉट ए, कॉट और ए का गुणनफल है। चौथा, इनका कहने का ये मतलब है कि जो कॉट ए है इसमें इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, इनका ये मतलब है। क्या ये ऐसा है? हम्म? ये तो इंसान की शरीर से इंसान की खोपड़ी अलग करना हो गया। हाँ? कहते हैं कि खोपड़ी एक दूसरा इंसान है और हमारी जो बॉडी वो दूसरा इंसान है, नहीं ना, हम एक है ना। तो वैसे ये भी है, ये असत्य है, ये असत्य है। क्यों पता है? क्योंकि ये क्या होता है, इसमें इनबिल्ड होता है एक प्रकार से, ये कोण का मान होता है, ये इसके बिना अधूरा है भाई। बिना किसी कोण के कॉस ए साइन ए, मतलब कुछ ना कुछ तो इस पे चाहिए ना, समझ रहे हो ना। इसको इसमें से अलग नहीं किया जा सकता, यानी ये गुणे में नहीं होता है। आपने प्राय ऐसे देखा होगा, कॉस तीस अंश का मान ना, ऐसे कॉस नब्बे अंश का मान। तो भाई अगर ये कोणे नहीं रहेगा इस पे तो इसका कोई मान हवा में थोड़ी निकलेगा, यानी वो गलत है। इसको इसमें गुणा के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, यानी वो पूरा पूरा एक का पद है ये, इसको हम दो भाग में नहीं अलग अलग तोड़ सकते हैं, समझ गए ना। तो ये क्या है? असत्य है। इसी तरह से अगला देखो, अगला क्या कहता भाई, कह रहा किसी भी थीटा के लिए साइन थीटा बराबर तीन बटा चार। चलो ये भी करवा देता हूं, समझते चलो भाई। अगला फाइव नंबर, ये भी क्या है? असत्य है।
ये असत्य है। क्यों असत्य है बताता हूं, देखो ये असत्य इसलिए है, कह रहा है कि किसी भी थीटा के लिए साइन थीटा चार बटा तीन हो सकता है क्या, जरा समझना भाई। अगर साइन थीटा बराबर तीन बटा चार करेंगे बाबू, हमें पता है कि इसका सूत्र होता है लंब बटा कर्ण, बोलो होता है ना, साइन थीटा का सूत्र क्या होता है, लंब बटा कर्ण, वो तो तुम्हें दिख रहा है ना, दिख रहा है ना, यानी लंब तीन है, कर्ण क्या है, चार है, तीन बटा चार नहीं सॉरी चार बटा तीन दिया आपकी किताब में, <coughs> चार बटा तीन दिया है, देख लो किताब में दिया ना, क्वेश्चन दिखाओ भाई, स्क्रीन पे क्वेश्चन देखो, चार बटा तीन ना, कह रहा है किसी भी थीटा के लिए साइन थीटा इतना हो सकता है, नहीं कभी नहीं हो सकता है। क्यों आप कहोगे ऐसा क्यों बोल रहे हो, क्योंकि इसमें लंब चार दिया है, कर्ण तीन दिया है, सीधा सीधा अत्याचार है। किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है। नीचे लिखो असत्य है, क्यों असत्य है, इसके आगे कारण लिख लो, क्योंकि किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, लेकिन साइन थीटा बराबर चार बटा तीन में लंब कर्ण से बड़ा है, कर्ण लंब से छोटा हो रहा है, इसलिए ये संभव नहीं है। आया समझ में? तो इस तरह से बच्चों आपका एक्सरसाइज 8.1 खत्म हो गया, ठीक है, आपका एक्सरसाइज 8.1 एंड हो गया। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करिए, निसंकोच बताइए, पूछिए, हम बताएंगे, ठीक है। जल्दी से फटाफट कमेंट करते जाइए, हम आपके हर एक डाउट का जवाब देंगे। ज्यादा से ज्यादा कमेंट करिए और हाँ, इस क्लास को अपने प्यारे दोस्तों में जरूर शेयर करना यार, शेयर जरूर करना बाबू, बहुत मेहनत लगती है क्लास को चलाने में, ठीक है। आप लोग उसको समझिए और क्लास को दोस्तों में साथियों में शेयर खूब करिए दबा के, और नोट्स बनाइए, जितना पढ़िए आपका कोर्स परीक्षा के पहले बड़े प्यार से खत्म हो जाएगा। जितना पढ़ा रहे उतना तुम तैयार करके चलो बस, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए आप सभी को, thank you दिल से। क्लास को शेयर करके जाना और pvrstudy Allahabad channel को यूट्यूब पे सब्सक्राइब करिए और pvrstudy को फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे फॉलो जरूर करें, जिससे कि हमारी क्लास के बारे में प्रत्येक अपडेट आपको मिल सके कि कौन सी क्लास चल रही, नहीं चल रही, कब चलेगी, नया बैच कब शुरू हो रहा है, फ्री वाली क्लास कब से चल रही है, पेड वाली क्लास कब से फ्री कर रहे हैं, सब मालूम चलेगा, फॉलो करें।